नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel अद्भुत Gyan Ganga पर। चलिए शुरू करते हैं आज की बहुत ही ज्ञानवर्धक, रोचक और मनोरंजक प्रस्तुति। भारत धार्मिक मान्यताओं और पवित्र मंदिरों से बसा देश है, जहां लोग ईश्वर की आराधना करते हैं। यहाँ कई सारे प्राचीन और पवित्र मंदिर हैं। इनमें भगवान भोलेनाथ के मंदिरों की महिमा अपार है। हिंदू धर्म में भगवान शिव को मोक्ष के देवता के रूप में जाना जाता है। भगवान शिव को पूजने वाले भक्तों की संख्या सैकड़ों में है। वैसे तो भारत में भगवान भोलेनाथ के कई मंदिर और धाम हैं, जिनमें प्रतिदिन हजारों की संख्या में लोग भगवान शिव की पूजा आराधना करते हैं। लेकिन इन सभी शिव मंदिरों में भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों का महत्व सबसे अधिक है। धार्मिक मान्यताओं के मुताबिक भोलेनाथ के बारह ज्योतिर्लिंगों में भगवान शिव ज्योति के रूप में स्वयं विराजमान हैं। भगवान शिव के ये सभी बारह ज्योतिर्लिंग देश के अलग अलग भागों में स्थित हैं। इन्हें द्वादश ज्योतिर्लिंग के नाम से जाना जाता है। ऐसा माना जाता है कि भगवान शिव के इन बारह ज्योतिर्लिंगों के दर्शन, पूजन और आराधना से भक्तों के जन्म जन्मांतर के सारे पाप समाप्त हो जाते हैं। वह भगवान शिव की कृपा के पात्र बनते हैं। तो चलिए आज हम आपको बताते हैं कि भगवान शिव के ये बारह ज्योतिर्लिंग कौन कौन से हैं और भारत में कहां कहां स्थित हैं। ये बारह ज्योतिर्लिंग हैं। एक श्री सोमनाथ ज्योतिर्लिंग, दो श्री मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंग, तीन श्री महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग, चार श्री ओंकारेश्वर ज्योतिर्लिंग, पांच श्री केदारनाथ ज्योतिर्लिंग, छह श्री भीमाशंकर ज्योतिर्लिंग, सात श्री विश्वनाथ ज्योतिर्लिंग, आठ श्री त्र्यंबकेश्वर ज्योतिर्लिंग, नौ श्री वैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग, दस श्री नागेश्वर ज्योतिर्लिंग, ग्यारह श्री रामेश्वर ज्योतिर्लिंग, बारह श्री घुष्मेश्वर ज्योतिर्लिंग। महादेव जी के अर्थात भगवान शंकर जी के इन बारह ज्योतिर्लिंग के तेजोमय और पवित्र स्थानों की महिमा अनोखी है। आज हमने ऐसे कल्याणकारी ज्योतिर्लिंगों की कथा एक साथ यहाँ उपलब्ध कराई है।
भगवान शिव हम सभी का कल्याण करें, इसी कामना के साथ आइए शुरू करते हैं पहले ज्योतिर्लिंग श्री सोमनाथ जी की कथा। ओम नमः शिवाय। पहला ज्योतिर्लिंग है श्री सोमनाथ ज्योतिर्लिंग। गुजरात प्रांत के काठियावाड़ क्षेत्र में समुद्र के किनारे सोमनाथ नामक विश्व प्रसिद्ध मंदिर में ये ज्योतिर्लिंग स्थापित है। पहले ये क्षेत्र प्रभास क्षेत्र के नाम से जाना जाता था। भगवान शंकर जी के बारह ज्योतिर्लिंग में से सोमनाथ को आद्य ज्योतिर्लिंग माना जाता है। ये स्वयंभू देव स्थान होने के कारण और हमेशा जागृत होने के कारण लाखों भक्तगण यहाँ आकर पवित्र पावन हो जाते हैं। यही भगवान श्री कृष्ण ने जरा नामक व्याध के बाण को निमित्त बनाकर अपनी लीला का संवरण किया था। यहाँ के ज्योतिर्लिंग की कथा का पुराणों में इस प्रकार से वर्णन है कि ब्रह्मा जी के अंगूठे से दक्ष प्रजापति की उत्पत्ति हुई थी। उसने ब्रह्मा जी की आज्ञा से सृष्टि की वृद्धि करनी चाहिए। दक्ष प्रजापति का दूसरा विवाह वीरणी से हुआ था। उन्हें अपनी पहली पत्नी प्रसूति से चौबीस कन्याएं थी और दूसरी पत्नी वीरणी से दक्ष की साठ कन्याएं थीं। उनमें से दस कन्याओं का विवाह धर्मराज के साथ, सत्रह कन्याओं का विवाह कश्यप के साथ, सत्ताईस कन्याओं का विवाह चंद्रमा के साथ तथा दो दो कन्याओं का विवाह भूत एवं कृशाश्व के साथ और एक एक पुत्री का विवाह कामदेव एवं अंगिरस से हुआ था। दक्ष प्रजापति की सत्ताईस कन्याओं का विवाह चंद्रदेव के साथ हुआ था, किंतु चंद्रमा का समस्त अनुराग व प्रेम उनमें से केवल रोहिणी के प्रति ही रहता था। उनके इस कृत्य से दक्ष प्रजापति की अन्य कन्याएं बहुत अप्रसन्न रहती थीं। उन्होंने अपनी ये व्यथा कथा अपने पिता को सुनाई। उस समय दक्ष प्रजापति ने चंद्रमा को बुलाकर समझाते हुए ये कहा कि चंद्रमा, सब स्त्रियों पर एक जैसा प्यार रखना चाहिए। चंद्रमा उस समय तो दक्ष प्रजापति की बात मानकर चला गया और कुछ दिनों तक सभी स्त्रियों पर एक जैसा प्रेम भी रखा, परंतु थोड़े दिनों बाद ही वह रोहिणी से और अधिक प्रेम करने लगा। तब दक्ष की अन्य कन्याएं फिर अपने पिता के पास आकर रोने लगी। ये देखकर दक्ष प्रजापति ने चंद्रदेव को दोबारा अपने पास बुलाकर अनेक प्रकार से समझाया, किंतु रोहिणी के वशीभूत उनके हृदय पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ा। अंततः दक्ष ने क्रोधित होकर उन्हें क्षयग्रस्त हो जाने का शाप दे दिया।
इस शाप के कारण चंद्रदेव तत्काल क्षयग्रस्त हो गए। उनके क्षयग्रस्त होते ही पृथ्वी पर सुधा शीतलता वर्षण का उनका सारा कार्य रुक गया। चारों ओर त्राही त्राही मच गई। चंद्रमा भी बहुत दुखी और चिंतित थे। उनकी प्रार्थना सुनकर इंद्रादि देवता तथा वशिष्ठ आदि ऋषिगण उनके उद्धार के लिए पितामह ब्रह्मा जी के पास गए और ये कहने लगे कि ब्रह्मा जी, आप चंद्रमा के रोग को दूर करने का कोई उपाय करें। सारी बातों को सुनकर ब्रह्मा जी ने देवताओं से कहा कि जब से इस चंद्रमा ने राजसूय यज्ञ किया तब से इसे धर्म का विचार नहीं रहा है। इसने अपने गुरु की पत्नी तारा के साथ व्यभिचार किया। उस समय मैंने इसकी रक्षा की थी। ये बात सुनकर चंद्रमा दुखी होकर उनके चरणों पर गिर पड़ा और बारंबार स्तुति करने के उपरांत इस प्रकार कहने लगा कि ब्रह्मा जी, मैंने वास्तव में बड़े पाप किए हैं और हर बार आपने मेरी रक्षा की है। अब मैं आपको ये विश्वास दिलाता हूँ कि भविष्य में कभी भी कोई अधर्म नहीं करूंगा। चंद्रमा की विनती सुनकर तथा उसकी दीनता देखकर ब्रह्मा जी को दया आ गई। तब उन्होंने उससे कहा कि चंद्रमा, तीनों लोकों में प्रसिद्ध जो सौराष्ट्र देश है, वहां प्रभास क्षेत्र में भगवान शिव अपने पूर्ण अंश से विराजमान रहते हैं। चंद्रमा अपने शाप विमोचन के लिए अन्य देवों के साथ पवित्र प्रभास क्षेत्र में जाकर मृत्युंजय भगवान शिव की आराधना करें। उनकी कृपा से अवश्य ही आपका शाप नष्ट हो जाएगा और आप रोग मुक्त हो जाएंगे। वह स्थान भगवान शिव को अत्यंत प्रिय है। वहां तपस्या करने से संपूर्ण पाप तथा दोष नष्ट हो जाते हैं। इसलिए तुम वहीं जाकर शिवलिंग की स्थापना करो तथा उत्तम उत्तम सामग्रियों द्वारा उसका पूजन करो। सब प्रकार के छल कपट त्याग कर योग धारण कर भगवान शिव का ध्यान रखना और अपने मनोरथ पूर्ण होने का निश्चय करके उनके प्रेम में लगे रहना। उस समय तुम्हारा ये रोग नष्ट हो जाएगा। भगवान शिव की भक्ति द्वारा बहुत से लोगों ने मृत्यु को जीत लिया है तथा बड़े बड़े पापियों ने मुक्ति प्राप्त की है। इसलिए तुम्हारा कष्ट भी अवश्य दूर होगा। ब्रह्मा जी से आज्ञा लेकर चंद्रमा तुरंत ही प्रभास क्षेत्र में जा पहुंचा। वहां उसने शिवलिंग की स्थापना की। ब्रह्मा जी के कथनानुसार चंद्रदेव ने मृत्युंजय भगवान की आराधना का सारा कार्य पूरा किया। उन्होंने घोर तपस्या करते हुए दस करोड़ बार मृत्युंजय मंत्र का जप किया।
उसकी तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान शिव प्रकट हुए और उसे वरदान मांगने की आज्ञा दी। उस समय चंद्रमा ने उन्हें प्रणाम करके स्तुति करते हुए कहा कि हे प्रभु, आप मेरे क्षय रोग को दूर कर दे और मुझे ये वरदान दे कि मुझे आपकी भक्ति सदैव प्रदान हो। इससे प्रसन्न होकर मृत्युंजय भगवान शिव ने उन्हें अमरता का वर प्रदान किया। उन्होंने कहा, चंद्रदेव, तुम शोक न करो। मेरे वर से तुम्हारा शाप मोचन तो होगा ही, साथ ही साथ प्रजापति दक्ष के वचनों की रक्षा भी हो जाएगी। भगवान शिव ने कहा, हे चंद्रमा, दक्ष का श्राप तो पूर्ण रूप से नष्ट नहीं हो सकता, पर हम तुम्हें ये वर देते हैं कि तुम प्रतिमाह क्रमानुसार घटते बढ़ते रहोगे और संसार में यश प्राप्त करोगे। कृष्ण पक्ष में प्रतिदिन तुम्हारी एक एक कला क्षीण होगी, किंतु पुनः शुक्ल पक्ष में उसी क्रम से तुम्हारी एक एक कला बढ़ जाया करेगी। इस प्रकार प्रत्येक पूर्णिमा को तुम्हें पूर्ण चंद्रत्व प्राप्त होता रहेगा। चंद्रमा को मिलने वाले इस वरदान से सारे लोकों के प्राणी प्रसन्न हो उठे। सुधाकर चंद्रदेव फिर से दसों दिशाओं में सुधा वर्षण का कार्य पूर्ववत करने लगे। शाप मुक्त होकर चंद्रदेव ने अन्य देवताओं के साथ मिलकर मृत्युंजय भगवान से प्रार्थना की कि आप माता पार्वती जी के साथ सदा के लिए प्राणों के उद्धारार्थ यहाँ निवास करें। चंद्रमा ने फिर कहा, हे प्रभु, अब आप लिंग रूप होकर इसी स्थान पर स्थित हो जाइए और अपनी शक्ति को भी यही प्रतिष्ठित करने की कृपा कीजिए। जिस समय चंद्रमा शिवजी से ये प्रार्थना कर रहा था, उसी समय भगवान विष्णु और ब्रह्मा जी भी वहां जा पहुंचे और चंद्रमा की इच्छा अनुसार ये कहने लगे कि हे महादेव, आप चंद्रमा की प्रार्थना स्वीकार करके शक्ति सहित लिंग रूप में अवश्य प्रतिष्ठित हो। तब सभी की प्रार्थना स्वीकार करके भगवान शिव अपने पूर्ण अंश से ज्योतिर्लिंग के रूप में माता पार्वती जी के साथ तभी से यहाँ रहने लगे। उस समय सबने सोमेश्वर लिंग का पूजन करके अत्यंत उत्सव मनाया। उस सोमेश्वर लिंग की महिमा महान है। पावन प्रभास क्षेत्र में स्थित इस सोमनाथ ज्योतिर्लिंग की महिमा महाभारत, श्रीमद्भागवत तथा स्कंद पुराणादि में विस्तार से बताई गई है। चंद्रमा का एक नाम सोम भी है। उन्होंने भगवान शिव को ही अपना नाथ यानी स्वामी मानकर यहाँ तपस्या की थी, इसलिए इस ज्योतिर्लिंग को सोमनाथ कहा जाता है।
इसके दर्शन, पूजन और आराधना करने से भक्तों के जन्म जन्मांतर के सारे पाप और दुष्कृत्य भी नष्ट हो जाते हैं। वे भगवान शिव और माता पार्वती की अक्षय कृपा का पात्र बन जाते हैं। मोक्ष का मार्ग उनके लिए सहज ही सुलभ हो जाता है। उनके लौकिक पारलौकिक सारे कृत्य स्वयं सफल हो जाते हैं। ओम नमः शिवाय। दूसरा ज्योतिर्लिंग है मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंग। आंध्र प्रदेश में कृष्णा नदी के तट पर दक्षिण का कैलाश कहे जाने वाले श्री शैल पर्वत पर श्री मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंग स्थित है। महाभारत, शिव पुराण तथा पद्म पुराण आदि धर्म ग्रंथों में इसकी महिमा और महत्ता का विस्तार से वर्णन किया गया है। पुराणों में इस ज्योतिर्लिंग की कथा का इस प्रकार से वर्णन है। एक समय की बात है, भगवान शंकर जी के दोनों पुत्र श्री गणेश और श्री कार्तिकेय स्वामी विवाह के लिए परस्पर झगड़ने लगे। प्रत्येक का आग्रह था कि पहले मेरा विवाह किया जाए। उन्हें लड़ते झगड़ते देखकर भगवान शंकर और मां भवानी ने कहा, तुम दोनों में से जो भी पूरी पृथ्वी का चक्कर लगाकर पहले यहाँ वापस लौट आएगा, उसी का विवाह पहले किया जाएगा। माता पिता की ये बात सुनकर श्री कार्तिकेय स्वामी तो अपने वाहन मयूर पर विराजित होकर तुरंत पृथ्वी प्रदक्षिणा के लिए दौड़ पड़े। लेकिन गणेश जी के लिए तो ये कार्य बड़ा ही कठिन था। एक तो उनकी काया स्थूल थी, दूसरे उनका वाहन भी मूषक यानी चूहा था। भला वे दौड़ में स्वामी कार्तिकेय की बराबरी किस प्रकार कर पाते। लेकिन उनकी काया जितनी स्थूल थी, बुद्धि उसी के अनुपात में सूक्ष्म और तीक्ष्ण थी। उन्होंने अविलंब पृथ्वी की परिक्रमा का एक सुगम उपाय खोज निकाला। सामने बैठे माता पिता का पूजन करने के पश्चात उनकी सात प्रदक्षिणाएं करके उन्होंने पृथ्वी प्रदक्षिणा का कार्य पूरा कर लिया। उनका ये कार्य शास्त्र के अनुसार था। जब तक स्वामी कार्तिकेय पूरी पृथ्वी का चक्कर लगाकर लौटे, तब तक गणेश जी का सिद्धि और बुद्धि नाम वाली दो कन्याओं के साथ विवाह हो चुका था और उन्हें क्षेम तथा लाभ नामक दो पुत्र भी प्राप्त हो चुके थे। जिस समय भगवान शिव के पुत्र स्वामी कार्तिकेय जी संसार की परिक्रमा करके कैलाश पर्वत पर आए, उस समय नारद जी ने उन्हें गणपति जी के अधिकार का सारा वृतांत कह सुनाया। तब कार्तिकेय जी अत्यंत दुखी और रुष्ट होकर अपने माता पिता को प्रणाम करके पर्वत पर चले गए। माता पार्वती और भगवान शंकर उन्हें मनाने के लिए वहां पहुंचे।
भगवान शंकर और माता पार्वती ने उन्हें बहुत समझाया, परंतु उन्होंने किसी भी प्रकार कैलाश पर रहना स्वीकार नहीं किया। वहां से वापस आने पर जब माता पार्वती ने पुत्र वियोग में बहुत विलाप किया, तब भगवान शिव ने माता पार्वती को धैर्य बंधाते हुए कहा कि पार्वती, तुम चिंता मत करो, तुम्हारा पुत्र शीघ्र ही तुम्हारे पास लौट आएगा। ये सुनकर माता पार्वती बोली, हे प्रभु, आप देवताओं आदि को मेरे पुत्र को मनाने के लिए भेजिए। यदि वह यहाँ नहीं आया तो हम और आप स्वयं ही उसके पास चलकर रहेंगे। माता पार्वती को इस प्रकार दुखी देखकर भगवान शिव ने देवताओं तथा ऋषि मुनियों को स्वामी कार्तिकेय जी के पास भेजा, परंतु स्वामी कार्तिकेय जी किसी भी प्रकार लौटकर नहीं आए। जब ये समाचार भगवान शिव और माता पार्वती को मिला तो वह पुत्र वियोग में व्याकुल होकर स्वयं ही उनके पास चले गए। जिस समय स्वामी कार्तिकेय जी ने अपने माता पिता के आगमन का समाचार सुना तो वह अपने स्थान से तीन जोजन हटकर चले गए ताकि उनसे भेंट ना हो सके। स्वामी कार्तिकेय जी के ऐसे हठ को देखकर भगवान शिव और माता पार्वती भी उनके पास नहीं गए और ज्योति रूप होकर उसी स्थान पर स्थित हो गए। इनकी अर्चना सर्वप्रथम मल्लिका पुष्पों से की गई थी। मल्लिकार्जुन नाम पड़ने का यही कारण है। वही ज्योतिर्लिंग मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंग के नाम से पूरे संसार में प्रसिद्ध है। एक दूसरी कथा ये भी कही जाती है कि इस शैल पर्वत के निकट किसी समय राजा चंद्रगुप्त की राजधानी थी। किसी विपत्ति विशेष के निवारणार्थ उनकी एक कन्या महल से निकलकर इस पर्वतराज के आश्रम में आकर यहाँ के गोपों के साथ रहने लगी। उस कन्या के पास एक बड़ी ही शुभ लक्षरा सुंदर श्यामा गौ थी। उस गौ का दूध रात में कोई चोरी से दूह ले जाता था। एक दिन संयोगवश उस राजकन्या ने चोर को दूध दुहते देख लिया और क्रुद्ध होकर उस चोर की ओर दौड़ी, किंतु गौ के पास पहुंचकर उसने देखा कि वहां शिवलिंग के अतिरिक्त और कुछ नहीं है। राजकुमारी ने कुछ समय पश्चात उस शिवलिंग पर एक विशाल मंदिर का निर्माण कराया। यही शिवलिंग मल्लिकार्जुन के नाम से प्रसिद्ध है। शिवरात्रि के पर्व पर यहाँ बहुत बड़ा मेला लगता है।
प्रत्येक पर्व पर भगवान शिव और माता पार्वती अपने पुत्र स्वामी कार्तिकेय जी से मिलने के लिए जाया करते हैं। प्रत्येक पंद्रहवें दिन भगवान शिव तथा प्रत्येक पूर्णिमा को माता गिरिजा यानी माता पार्वती वहां आती हैं, परंतु उन दोनों में से सदैव के लिए वहां कोई नहीं ठहरता। इस मल्लिकार्जुन शिवलिंग का दर्शन, पूजन एवं अर्चन करने वाले भक्तों की सभी सात्विक मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। उनकी भगवान शिव के चरणों में प्रीति स्थिर हो जाती है। दैहिक, दैविक, भौतिक सभी प्रकार की बाधाओं से वे मुक्त हो जाते हैं। मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंग के दर्शन करने से सब प्रकार के आनंद प्राप्त होते हैं। उसकी महिमा तीनों लोकों में प्रकट है। इस कथा को पढ़ने और सुनने से भी सब प्रकार का आनंद प्राप्त होता है। ओम नमः शिवाय। तीसरा ज्योतिर्लिंग है श्री महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग। ये परम पवित्र ज्योतिर्लिंग मध्य प्रदेश के उज्जैन नगर में है। पुण्य सलिला क्षिप्रा नदी के तट पर स्थित उज्जैन प्राचीन काल में उज्जैनी के नाम से विख्यात था। इसे अवंतिकापुरी भी कहते थे। ये भारत की परम पवित्र सप्तपुरियों में से एक है। महाभारत, शिव पुराण एवं स्कंद पुराण में महाकाल ज्योतिर्लिंग की महिमा का पूरे विस्तार के साथ वर्णन किया गया है। इस ज्योतिर्लिंग की कथा पुराणों में इस प्रकार वर्णित है। प्राचीन काल में उज्जैनी में राजा चंद्रसेन राज्य करते थे। वह परम शिव भक्त थे। राजा चंद्रसेन भगवान शिव के परम भक्त थे। वह महाकाल की अत्यंत सेवा किया करते थे। राजा चंद्रसेन की मित्रता भगवान शिव के गण मणिभद्र से हो गई। तब मणिभद्र ने प्रसन्न होकर उसे एक चिंतामणि दी, जिसके दर्शन तथा ध्यान मात्र से ही संपूर्ण दुख दूर हो जाया करते थे। उस मणि का प्रकाश सूर्य के समान फैलता था। जिस समय राजा चंद्रसेन उस मणि को पहन लेता, उस समय वह सूर्य के समान दिखाई देता था। जब दूसरे राज्यों के राजाओं ने उस मणि की ऐसी प्रशंसा सुनी तो उनके मन में उस मणि को प्राप्त करने की इच्छा पैदा होने लगी। वह अपने मन में ये इच्छा करने लगे कि हम उस मणि को प्राप्त कर ले। इस प्रकार सब राजा उसके शत्रु बन गए। एक दिन सब राजाओं ने इकट्ठे होकर राजा चंद्रसेन के राज्य पर चढ़ाई कर दी। उसकी नगरी को चारों तरफ से घेर लिया। उस दशा में भी राजा चंद्रसेन अत्यंत दृढ़ता पूर्वक महाकाल की सेवा में लगे रहे। उसी समय के दौरान एक दिन श्रीकर नामक एक पांच वर्ष का गोप बालक अपनी मां के साथ उधर से गुजर रहा था।
राजा का शिव पूजन देखकर उसे बहुत विस्मय और कौतूहल हुआ। वह स्वयं उसी प्रकार की सामग्रियों से शिव पूजन करने के लिए लालायित हो उठा। सामग्री का साधन न जुट पाने पर लौटते समय उसने रास्ते से एक पत्थर का टुकड़ा उठा लिया और घर आकर उसी पत्थर को शिव रूप में स्थापित कर पुष्प, चंदन आदि से परम श्रद्धापूर्वक उसकी पूजा करने लगा। वह श्रीकर नाम का बालक भगवान शिव को प्रणाम करता हुआ आनंद विभोर होकर नृत्य करने लगा। माता भोजन करने के लिए बुलाने आई, किंतु वह पूजा छोड़कर उठने के लिए किसी भी प्रकार तैयार नहीं हुआ। अंत में माता ने झल्लाकर पत्थर का वह टुकड़ा उठाकर दूर फेंक दिया। इससे बहुत ही दुखी होकर वह बालक जोर जोर से भगवान शिव को पुकारता हुआ रोने लगा। रोते रोते अंत में बेहोश होकर वह वहीं गिर पड़ा। बालक की अपने प्रति ये भक्ति और प्रेम देखकर भगवान भोलेनाथ अत्यंत प्रसन्न हो गए। बालक ने जैसे ही होश में आकर अपने नेत्र खोले तो उसने देखा कि उसके सामने एक बहुत ही भव्य और अति विशाल स्वर्ण और रत्नों से बना हुआ मंदिर खड़ा है। उस मंदिर के अंदर एक बहुत ही प्रकाशपूर्ण भास्वर तेजस्वी ज्योतिर्लिंग खड़ा है। एक सिंहासन के ऊपर भगवान सदाशिव विराजमान हैं। बालक प्रसन्नता और आनंद से विभोर होकर भगवान शिव की स्तुति करने लगा। फिर वह अपनी माता द्वारा किए गए अपराध की क्षमा मांगते हुए इस प्रकार कहने लगा कि हे प्रभु, मेरी माता अनपढ़ है, आप उस पर क्रोध ना करें। मुझे आपकी पूजा द्वारा जो फल प्राप्त हुआ हो उसके बदले में मैं केवल ये चाहता हूँ कि आप मेरी माता का अपराध क्षमा कर दें। इस दृश्य को देखने के उपरांत वह बालक संध्या होने पर जब अपने घर को चला तो उसने देखा कि मार्ग में इंद्रलोक के समान बहुत ही सुंदर नगर बसा हुआ है। उस नगर में सभी भवन स्वर्ण निर्मित है, यानी सोने के बने हुए हैं। उनमें चारों ओर मणि और मुक्ता रत्न आदि जड़े हुए हैं। उन सब भवनों में उसकी माता का भवन सबसे सुंदर है। उस भवन के बीच में एक रत्न जड़ित शैया रखी हुई है, जिसके ऊपर श्वेत वस्त्र बिछे हुए हैं और उसके ऊपर उत्तम वस्त्र और आभूषणों से अलंकृत उसकी माता गोपी शयन कर रही है।
उस समय उस गोपी का शरीर अत्यंत सुंदर और प्रकाशवान था। उस बालक ने अपनी माता के पास पहुंचकर उसे नींद से जगाया। जब गोपी ने उठकर उस अद्भुत चरित्र को देखा तो पहले तो उसे अत्यंत आश्चर्य हुआ। उसके बाद उसने अपने पुत्र को प्रेम पूर्वक अपने हृदय से लगा लिया। फिर उस वैभव को भगवान शिव की कृपा समझकर उसने राजा चंद्रसेन के पास सारा वृतांत कहलवा भेजा। राजा चंद्रसेन ये समाचार सुनकर अपने मित्रों सहित उस नगर को देखने के लिए पहुंचा। राजा चंद्रसेन ने भी वहां पहुंचकर उस बालक की भक्ति और सिद्धि की बड़ी सराहना की। धीरे धीरे वहां बड़ी भीड़ जुट गई। वहां अत्यंत प्रेम मग्न होकर उसने बहुत उत्सव मनाया। इस तरह रात्रि भर भगवान शिव के चरित्रों का वर्णन करते हुए तथा उनकी महिमा का गुणगान करते हुए राजा का पूरा समय एक पल के समान व्यतीत हो गया। उसे अपने मन में शत्रुओं का भी भय नहीं रहा। प्रातः काल होने पर जब अन्य राजाओं ने अपने दूतों द्वारा भगवान शिव का ये चरित्र सुना तो वह अपने अस्त्रों शस्त्रों को त्याग कर राजा चंद्रसेन की शरण में गए। राजा चंद्रसेन ने उनका अत्यंत आदर सत्कार किया। तब वह सब लोग महाकाल के दर्शन करने के उपरांत गोपी के भवन में गए और उसकी अत्यंत प्रशंसा करने लगे। जब उन्होंने गोपी पुत्र द्वारा स्थापित शिवलिंग को देखा तो सबके हृदय में शिव भक्ति का संचार हुआ। उस समय वहां एक बड़ी सभा का आयोजन कर जितने भी गोप थे, बालक श्रीकर को उन सब का राजा बनाया गया। इतने में उस स्थान पर हनुमान जी प्रकट हो गए। उन्होंने कहा कि हे मनुष्यों, भगवान शंकर शीघ्र फल देने वाले देवताओं में सर्वप्रथम हैं। इस बालक की भक्ति से प्रसन्न होकर उन्होंने इसे ऐसा फल प्रदान किया है जो बड़े बड़े ऋषि मुनि करोड़ों जन्मों की तपस्या से भी प्राप्त नहीं कर पाते। हनुमान जी को देखकर सब राजा उठकर खड़े हो गए तथा अत्यंत प्रसन्नता के साथ उनकी स्तुति करते हुए कहने लगे, हे प्रभु, हमारे बड़े भाग्य हैं जो आपने यहाँ आकर हमें दर्शन दिए। उन सभी राजाओं की ये प्रार्थना सुनकर हनुमान जी ने सबको आशीर्वाद दिया। इसके बाद उन्होंने गोपी पुत्र को अपनी गोद में उठाकर सब राजाओं को संबोधित करते हुए ये कहा कि हे राजाओं, इस गोप बालक की आठवीं पीढ़ी में धर्मात्मा नंदगोप का जन्म होगा।
वह गोप भगवान शिव का परम भक्त होगा तथा इस बालक द्वारा स्थापित शिवलिंग का पूजन करेगा। उस समय द्वापर युग में भगवान शिव की आज्ञा से भगवान विष्णु कृष्णावतार लेकर उनके वहां तरह तरह की लीलाएं करेंगे। विष्णु जी नंद गोप के घर उसके पुत्र रूप में अवतार लेंगे। वे कृष्ण नाम से इस संसार में प्रसिद्ध होंगे। आज से इस बालक का नाम श्रीकर होगा। इतना कहकर हनुमान जी ने श्रीकर को पूजा की विधि बताई। इसके बाद उन्होंने कहा कि भगवान शिव का ये महाकाल नामक लिंग अत्यंत प्रतापवान, सबको सुख पहुंचाने वाला, सब प्रकार के दुखों को नष्ट करने वाला, भक्तों को आनंद प्रदान करने वाला तथा शत्रुओं का नाश करने वाला है। कल तेरस तिथि तथा शनिचर का दिन था। उसमें प्रदोष के समय इस गोपी पुत्र ने शिवजी का पूजन किया। उसी सेवा से प्रसन्न होकर इसे महाकाल ने राजा चंद्रसेन सहित कृतार्थ कर दिया है। कृष्ण पक्ष के शनिवार में जो प्रदोष व्रत होता है उसकी महिमा अपार होती है। ऐसे शुभ योग को पाकर जो मनुष्य महाकाल की पूजा नहीं करता है उससे अधिक भाग्यहीन और कौन है। हनुमान जी इतना कहकर राजा चंद्रसेन एवं श्रीकर पर अनुग्रह करके अंतर्ध्यान हो गए। अन्य सभी राजा भी चंद्रसेन और श्रीकर पर अनुग्रह करके चले गए। हनुमान जी की आज्ञा के अनुसार उस स्थान पर नियम से भगवान शिव की आराधना करते हुए अंत में श्रीकर गोप और राजा चंद्रसेन शिव धाम को चले गए। इन महाकाल ज्योतिर्लिंग की ऐसी ही अपार महिमा है। जो प्राणी इस परम पुनीत चरित्र को पढ़ता, सुनता अथवा दूसरों को सुनाता है उसे भी दोनों लोकों में आनंद प्राप्त होता है। इस ज्योतिर्लिंग के विषय में एक दूसरी कथा इस प्रकार कही जाती है कि किसी समय महाकालेश्वर उज्जैन नगरी में एक अत्यंत तेजस्वी शिव भक्त ब्राह्मण रहा करता था। वह सदैव अपने शरीर पर भस्म धारण करते, रुद्राक्ष पहनते, भगवान शिव के नाम का स्मरण करते तथा उनकी निष्काम भक्ति में संलग्न रहते थे। उस ब्राह्मण के चार पुत्र थे, देवप्रिया, प्रियमेवा, सुकृत तथा धर्मवादी। ये चारों लड़के भी भगवान शिव के भक्त थे। उन्हीं दिनों दूषण नाम का एक बहुत बलवान तथा तीनों लोक को दुख देने वाला असुर उत्पन्न हुआ।
वह अपनी पत्नी सहित रत्नगिरी पर्वत पर निवास करता था। उसने ब्रह्मा जी की तपस्या करके अपार बलशाली होने का वरदान प्राप्त किया। ब्रह्मा जी से वर प्राप्त कर वह बहुत शक्तिशाली हो गया था। उसके अत्याचार से चारों ओर त्राही त्राही मची हुई थी। तदुपरांत उसने अत्यंत अहंकार में भरकर सभी देवताओं को जीत लिया और उसी पर्वत पर रहकर तीनों लोकों पर राज्य करने लगा। उसने सब धर्म मिटा करके अनेक प्रकार के अत्याचार किए। उसके अत्याचारों से परेशान होकर सभी देवता और ऋषि मुनि ब्रह्मा जी के पास आकर कहने लगे कि हे ब्रह्मा जी, आप इस दैत्य से हमारी रक्षा करने का उपाय करें। ब्रह्मा जी ने उन्हें संबोधित करते हुए कहा कि हे देवताओं, मैंने उस असुरराज को वरदान दिया है, मैं उस वरदान का अपकार नहीं करूंगा। इतना कहकर ब्रह्मा जी सब देवताओं और ऋषि मुनियों को साथ में लेकर भगवान शिव के पास जा पहुंचे तथा उन्हें दंडवत स्तुति करने के उपरांत बोले कि हे प्रभु, दूषण नाम का असुर संसार में बहुत उपद्रव मचा रहा है। आप पापियों का विनाश करने के लिए प्रसिद्ध है, इसलिए हम सभी पर कृपा करके अब आप उसका शीघ्र ही संहार कीजिए। उनकी प्रार्थना सुनकर भगवान शिव ने कहा, हे देवताओं, तुम लोग अपने अपने स्थान को लौट जाओ, हम उस दैत्य का नाश कर देंगे। जब वह दैत्य हमारे उज्जैनी निवासी भक्त ब्राह्मण तथा उसके पुत्रों को कष्ट पहुंचाएगा, तब हम उसे मार डालेंगे। भगवान शिव की ये आज्ञा सुनकर सब लोग अपने अपने स्थान को लौट गए। कुछ समय बाद भगवान शिव की माया से दूषण के मन में ये विचार उत्पन्न हुआ कि मुझे शिव भक्तों और देवताओं को दुख पहुंचाना चाहिए। एक दिन दूषण नामक वह अत्याचारी असुर शिव भक्तों की तपस्या में विघ्न डालने तथा शिव भक्तों का वध करने के निमित्त स्वयं एक विशाल सेना लेकर उज्जैन नगरी में जा पहुंचा, क्योंकि उसने ये सुन रखा था कि उज्जैन में बहुत से शिव भक्त निवास करते हैं। वहां पहुंचकर उसने उज्जैनपुरी को चारों तरफ से घेर लिया तथा सब लोगों को दुख पहुंचाना आरंभ कर दिया। उसके उपद्रव को देखकर सब लोग व्याकुल होकर अपना घर बार छोड़कर बाहर भागने लगे। दैत्यों ने उन्हें पकड़कर मार डाला। उस दैत्य के उपद्रव का डर होने के बावजूद भी शिवजी के ब्राह्मण भक्त अपने स्थान से डरकर बाहर नहीं निकले, क्योंकि उन्हें ये विश्वास था कि भगवान हमारी रक्षा जरूर करेंगे।
ये देखकर वह दैत्य शिव भक्तों के स्थान पर पहुंचकर उन्हें मार डालने के लिए अपनी सेना को आज्ञा देने लगा। भगवान शिव के भक्तों को उस समय भी कोई चिंता नहीं हुई। तब भगवान शिव ने ये चरित्र किया कि जिस स्थान पर शिव भक्त ब्राह्मण बैठे हुए और पार्थिव पूजन कर रहे थे, उसके चारों ओर की पृथ्वी अचानक ही फूट गई और वहां पर एक भारी गड्ढा हो गया। उस समय पृथ्वी फटने से ऐसा महाभयानक शब्द हुआ जिसको सुनकर तीनों लोक कांप गए। उस दृश्य को देखकर भी दूषण को कोई चिंता नहीं हुई और वह गड्ढे के भीतर घुसकर ब्राह्मणों के पास जा पहुंचा। ब्राह्मणों को कष्ट में पड़ा देखकर प्राणी मात्र का कल्याण करने वाले भगवान शंकर वहां प्रकट हो गए। वह अत्यंत क्रोधित होकर दूषण से इस प्रकार कहने लगे, अरे मूर्ख, हम अपने भक्तों के रक्षक हैं, हम महाकाल हैं, इसलिए उचित यही रहेगा कि तुम अब आगे अपने पांव मत बढ़ाओ। भगवान शिव के मुख से ऐसे शब्द सुनकर वह दैत्य नहीं माना और आगे बढ़ने लगा। उसी समय भगवान शिव ने एक जोर की हुंकार भरी, जिसके कारण वहां पर महाभयानक अग्नि प्रकट हुई। दूषण अपने साथियों सहित उस अग्नि में जलकर भस्म हो गया। उन्होंने एक हुंकार मात्र से उस दारुण अत्याचारी दानव को वहीं जलाकर भस्म कर दिया। उस समय भगवान शिव के दर्शन पाकर वह ब्राह्मण अपने चारों पुत्रों सहित अत्यंत प्रसन्न होकर भगवान शिव की स्तुति करने लगा। देवताओं ने भी आसमान से पुष्प वर्षा की। सब लोग ऊंचे स्वर में भगवान शिव की स्तुति करने लगे। उसके बाद उस ब्राह्मण ने भगवान शिव से प्रार्थना करते हुए कहा कि हे प्रभु, आपने यहाँ पर प्रकट होकर अपने भक्तों को कृतार्थ कर दिया है। अब मेरी ये अभिलाषा है कि आप इसी स्थान पर मां गिरजा तथा अपने गणों सहित यहीं पर स्थित हो। ये दूषण नाम का दैत्य संसार के लिए काल स्वरूप था और आप उस दैत्य को नष्ट करने वाले महाकाल हैं। आप इसी महाकाल के नाम से संसार में प्रसिद्ध हो और आपकी पूजा करने वाले अपने सभी मनोरथों को प्राप्त किया करें। भगवान शिव ने ब्राह्मण की इस प्रार्थना को स्वीकार कर लिया। वह ब्राह्मण द्वारा स्थापित लिंग मूर्ति में अपने पूर्णांक द्वारा महाकाल नाम से स्थित हुए। भगवान शिव वहां हुंकार सहित प्रकट हुए, इसीलिए उनका नाम महाकाल पड़ गया। इसीलिए इस परम पवित्र ज्योतिर्लिंग को महाकाल के नाम से जाना जाता है।
उस समय उस ब्राह्मण, उसके पुत्रों ब्रह्मा जी, विष्णु जी तथा अन्य सब देवताओं एवं ऋषि मुनियों ने महाकाल ज्योतिर्लिंग का पूजन किया। उसके बाद सभी लोग अपने अपने धाम को चले गए। महाकाल का पूजन करने पर संसार में कोई भी वस्तु दुर्लभ नहीं रहती। महाकाल के सेवकों को धन, स्त्री, पुत्र, यश, कीर्ति आदि की प्राप्ति होती है तथा सभी रोग नष्ट होकर आयु बढ़ती है। ओम नमः शिवाय। चौथा ज्योतिर्लिंग है श्री ओंकारेश्वर ज्योतिर्लिंग। ये ज्योतिर्लिंग मध्य प्रदेश में पवित्र नर्मदा नदी के तट पर स्थित है। इस स्थान पर नर्मदा नदी के दो धाराओं में विभक्त हो जाने से बीच में एक टापू सा बन गया है। इस टापू को मानधाता पर्वत या शिवपुरी कहते हैं। नदी की एक धारा इस पर्वत के उत्तर और दूसरी धारा दक्षिण की ओर होकर बहती है। दक्षिण वाली धारा ही मुख्य धारा मानी जाती है। इसी मानधाता पर्वत पर श्री ओंकारेश्वर ज्योतिर्लिंग का मंदिर स्थित है। पूर्वकाल में महाराज मानधाता ने इसी पर्वत पर अपनी तपस्या से भगवान शिव को प्रसन्न किया था। इसी कारण इस पर्वत को मानधाता पर्वत कहा जाने लगा। इस ज्योतिर्लिंग मंदिर के भीतर दो कोठरियों से होकर जाना पड़ता है। भीतर अंधेरा रहने के कारण यहाँ निरंतर प्रकाश जलता रहता है। ओंकारेश्वर लिंग मनुष्य निर्मित नहीं है, इसका निर्माण स्वयं प्रकृति ने किया है। इसके चारों ओर हमेशा जल भरा रहता है। संपूर्ण मानधाता पर्वत ही भगवान शिव का रूप माना जाता है। इसी कारण इसे शिवपुरी भी कहते हैं। लोग भक्ति पूर्वक इसकी परिक्रमा करते हैं। कार्तिक पूर्णिमा के दिन यहाँ बहुत भारी मेला लगता है। यहाँ लोग भगवान शिवजी को चने की दाल चढ़ाते हैं। रात्रि की शिव आरती का कार्यक्रम बड़ी भव्यता के साथ होता है। तीर्थ यात्रियों को इसके दर्शन अवश्य करने चाहिए। इस ओंकारेश्वर ज्योतिर्लिंग के दो स्वरूप हैं। एक को ममलेश्वर ज्योतिर्लिंग के नाम से जाना जाता है। ये नर्मदा के दक्षिण तट पर ओंकारेश्वर से थोड़ी दूर हटकर है। पृथक होते हुए भी दोनों की गणना एक ही में की जाती है। लिंग के दो स्वरूप होने की कथा पुराणों में इस प्रकार दी गई है कि एक बार नारद गोकर्ण क्षेत्र में गए थे। वहां उन्होंने तीर्थ स्नान कर महाबल शिवलिंग का पूजन किया। इसके बाद वह अन्य शिवलिंग के दर्शन करते हुए रेवा नदी के तट पर जा पहुंचे, जिसे नर्मदा कहकर भी पुकारा जाता है।
रेवा भगवान शिव की पुत्री रूप में प्रसिद्ध है। रेवा का दर्शन करने मात्र से संपूर्ण पाप तथा दुख नष्ट हो जाते हैं। तीनों लोकों में गंगा नदी को सर्वोपरि कहा गया है, क्योंकि उसमें स्नान करने से महान सुख प्राप्त होता है। परंतु वेद और पुराणों का ये कथन है कि रेवा नदी गंगा नदी से भी अधिक श्रेष्ठ है। यमुना नदी में चौदह दिन स्नान करने से, सरस्वती नदी में तीन दिन स्नान करने से तथा गंगा नदी में एक दिन स्नान करने से संपूर्ण पाप नष्ट हो जाते हैं। परंतु रेवा नदी का केवल दूर से दर्शन करने मात्र से ही सब पापों से मुक्ति मिल जाती है। उस स्थान पर शिव निर्माल्य को ग्रहण कर लिया जाए तो कोई दोष नहीं लगता। वहां तार्यंत्र नामक जो तीर्थ है वह संपूर्ण पापों को नष्ट करने वाला है। ऐसी अपार महिमाशालिनी रेवा नदी में नारद मुनि ने स्नान किया तथा प्रणमेश्वर शिवलिंग का पूजन किया। स्नान और पूजन करने के बाद उन्होंने विंध्याचल को देखा, जहां संपूर्ण संसार का आनंद एकत्रित सा प्रतीत होता है। विंध्याचल नारद जी की अगवानी करने के लिए आगे बढ़ाया। प्रणाम और स्तुति करने के उपरांत नारद जी को अपने घर ले गया। वहां उन्होंने नारद जी को अत्यंत विनय पूर्वक आसन पर बिठाकर पूजन किया। फिर वह हाथ जोड़कर इस प्रकार कहने लगा, महर्षि, आज आपके आगमन से मैं कृतार्थ हो गया हूँ। अब मैं अपने कुल में सबसे श्रेष्ठ कहलाऊंगा। विंध्याचल के ऐसे वचन सुनकर महर्षि नारद ने एक ठंडी सांस ली। उस समय विंध्याचल ने हाथ जोड़कर नारद जी से इस प्रकार पूछा, हे प्रभु, आपके इस प्रकार ठंडी श्वास लेने का क्या कारण है, वह मुझे बताइए। ये ठीक है कि पृथ्वी को धारण करने की शक्ति सुमेरु पर्वत में है तथा शिवजी का संबंध होने के कारण हिमाचल पर्वत भी श्रेष्ठ माना जाता है। निषद, नील, मंदराचल, रेवत, क्रोंच, किष्किंधा, श्रीगिरी तथा सैयद आदि पर्वत भी श्रेष्ठ कहे गए हैं, पर ये सारे पर्वत पृथ्वी को धारण करने में मेरी बराबरी नहीं कर सकते। इस बात को आप सत्य समझें। विंध्याचल के ऐसे अभिमान पूर्ण वचन सुनकर नारद जी ने अपने मन में विचार किया कि इस पर्वत को अहंकार हो गया है। भला श्रीगिरी पर्वत से उत्तम और कौन सा पर्वत है जिसके शिखर को देखने मात्र से ही परम पद की प्राप्ति होती है।
परंतु जब ये विंध्याचल अपनी प्रशंसा स्वयं इस प्रकार कर रहा है तो मैं इससे क्या कहूँ। नारद जी ने मन में इस प्रकार विचार करके विंध्याचल से कहा कि हे विंध्याचल, तुम्हारा कथन सत्य है, परंतु सुमेरु पर्वत अपने सम्मुख तुम्हें कुछ भी नहीं गिनता। उस समय विंध्याचल पर्वत अपने मन में दुखी होकर ये विचार करने लगा कि मैं सुमेरु पर्वत से किस प्रकार बदला लेकर अपनी महिमा को सबसे महान सिद्ध करूं। बहुत कुछ सोचने के बाद उसने ये निश्चय किया कि यदि मैं शिवजी की शरण में जाकर उनके उपदेश अनुसार आचरण करूं तो मेरी विजय हो सकती है। ये विचार करके विंध्याचल पर्वत रेवा नदी के तट पर पहुंचा, जिस स्थान पर ओंकारेश्वर शिवलिंग विराजमान है तथा यहाँ से रेवा नदी निकली है। विंध्याचल ने अमलेश्वर नामक शिवलिंग की स्थापना की। विंध्याचल पर्वत ने पार्थिव अर्चना के साथ भगवान शिव की छह मास तक कठिन उपासना की। उनकी इस उपासना से प्रसन्न होकर वहां भूत भावन शंकर जी उसके समक्ष अपने मुख्य लक्षणों सहित प्रकट हुए तथा उसे वरदान मांगने के लिए कहा। भगवान सदाशिव के उस शुद्ध स्वरूप को देखकर विंध्याचल ने प्रणाम करने के उपरांत कहा कि हे प्रभु, मैं आपकी शरण में आया हूँ। सुमेरु पर्वत मुझसे व्यर्थ में ही बैर भाव रखता है। प्रभु, आप मुझे ऐसा वरदान देने की कृपा करें जिससे मैं उस पर विजय प्राप्त कर सकूं। विंध्याचल की प्रार्थना सुनकर भगवान शिव ने विंध्याचल को उनके मनोवांछित वर प्रदान किए। विंध्याचल की इस वर प्राप्ति के अवसर पर वहां बहुत से ऋषिगण और मुनि भी पधारे। सभी देवता गण और ऋषि मुनि भगवान शिव से प्रार्थना करने लगे कि आप कृपया करके लिंग रूप में यहीं पर स्थित हो जाएं। उनकी प्रार्थना पर भगवान शिव ने अपने ओंकारेश्वर नामक लिंग के दो भाग किए। एक का नाम ओंकारेश्वर और दूसरे का नाम अमलेश्वर पड़ा। दोनों लिंगों का स्थान और मंदिर पृथक होते हुए भी दोनों की सत्ता और स्वरूप एक ही माना गया है। उस समय वहां बहुत बड़ा उत्सव मनाया गया। उसके बाद भगवान शिव सहित सभी देवतागण और ऋषि मुनि अपने अपने स्थान को चले गए। इस प्रकार भगवान शिव से वरदान पाकर विंध्याचल अपने घर आया और अपने मन में विचार करता हुआ ये कहने लगा कि सुमेरु पर्वत के अहंकार का कारण केवल यही है कि सूर्य तथा चंद्रमा अन्य नक्षत्रों सहित उसकी परिक्रमा करते हैं।
शिवपुराण में इस ज्योतिर्लिंग की महिमा का विस्तार से वर्णन किया गया है। श्री ओंकारेश्वर और श्री ममलेश्वर के दर्शन का पुण्य बताते हुए नर्मदा स्नान के पावन फल का भी वर्णन किया गया है। प्रत्येक मनुष्य को इस क्षेत्र की यात्रा अवश्य ही करनी चाहिए। लौकिक पारलौकिक दोनों प्रकार के उत्तम फलों की प्राप्ति भगवान ओंकारेश्वर की कृपा से सहज ही हो जाती है। अर्थ, धर्म, काम, मोक्ष के सभी साधन उसके लिए सहज ही सुलभ हो जाते हैं। अंततः उसे लोकेश्वर महादेव भगवान शिव के परमधाम की प्राप्ति भी हो जाती है। भगवान शिव तो भक्तों पर अकारण ही कृपा करने वाले हैं। फिर जो लोग यहाँ आकर उनके दर्शन करते हैं, उनके सौभाग्य के विषय में कहना ही क्या है। उनके लिए तो सभी प्रकार के उत्तम पुण्य मार्ग सदा सदा के लिए खुल जाते हैं। इसलिए उसका अहंकार दूर करने के लिए आज मैं अपनी ऊंचाई इतनी बढ़ा लूंगा कि सूर्य को चढ़ने से ही रोक दूंगा। इस प्रकार निश्चय करके विंध्याचल पर्वत ने बढ़ना शुरू कर दिया और इतना अधिक बढ़ा कि उसने सूर्य की गति को ही रोक दिया। सूर्य की गति रुक जाने के कारण इंद्रलोक तथा कुबेर लोक में उष्णता बढ़ गई। सूर्य की किरणें एकत्रित होकर इन दोनों लोकों में गिरने लगी, जिसके कारण वहां सब लोग सूर्य की किरणों से जलने लगे। एक और तो ये दशा थी और दूसरी ओर वरुण लोक तथा यमलोक में घोर अंधेरा छा गया, जिसके कारण वहां के सभी निवासी अत्यंत व्याकुल हो गए। इस प्रकार सूर्य की गति रुक जाने से तीनों लोक अत्यंत दुखी हुए। तब सभी देवता और ऋषि मुनि आदि मिलकर ब्रह्मा जी के पास आए और इस प्रकार कहने लगे कि हे परमपिता, आप किसी भी तरह हम लोगों की रक्षा करने की कृपा करें। तब उन्होंने उन सभी को उत्तर देते हुए ये कहा कि देवताओं तथा ऋषि मुनियों की उपस्थिति में विंध्याचल पर्वत ने सुमेरु पर्वत पर विजय प्राप्त करने हेतु रेवा नदी के तट पर परमेश्वर लिंग की स्थापना और पूजा की है। अब तुम सब लोग मिलकर रेवा नदी के तट पर जाओ और परमेश्वर शिवलिंग का पूजन करो। ब्रह्मा जी की ये बात सुनकर देवता और मुनि आदि परमेश्वर शिवलिंग का पूजन करने गए। उस समय भगवान शिव ने उनकी तपस्या से प्रसन्न होकर उनको दर्शन दिए और ये कहा कि देवताओं, हम तुम्हारी तपस्या और सेवा से अत्यंत प्रसन्न हुए हैं।
अब हम तुम्हें ये उपाय बताते हैं कि तुम काशीपुरी में जाकर अगस्त्य मुनि से ये सब वृतांत कहो, वह तुम्हारे कार्य को अवश्य कर देंगे। भगवान सदाशिव इतना कहकर अंतर्ध्यान हो गए। तब सभी देवताओं ने अगस्त्य मुनि के पास जाकर उन्हें प्रणाम किया। अगस्त्य ऋषि ने जब उनके आने का कारण पूछा, उस समय गुरु बृहस्पति जी ने उत्तर देते हुए उन्हें बताया कि विंध्याचल ने ऊंचा बढ़कर सूर्य की गति को रोक दिया है। हे ऋषिवर, आप ऐसा उपाय करने की कृपा करें जिससे तीनों लोकों का दुख दूर हो जाए। देवताओं की ये प्रार्थना सुनकर अगस्त्य जी विंध्याचल के पास जा पहुंचे। अगस्त्य मुनि के दर्शन पाते ही विंध्याचल ने अपने मन में अत्यंत भयभीत हो हाथ जोड़कर इस प्रकार कहा, हे प्रभु, आप मुझे अपना सेवक जानकर कोई भी आज्ञा दीजिए, मैं उसका अवश्य पालन करूंगा। ये सुनकर अगस्त्य जी ने उनसे कहा कि हे विंध्याचल, हम दक्षिण दिशा की ओर जा रहे हैं। जब तक हम लौट कर ना आए तब तक तुम और ऊपर ना बढ़कर नीचे बने रहो। विंध्याचल ने इस बात को स्वीकार कर लिया। तब अगस्त्य जी दक्षिण दिशा की ओर चले गए और वहां से फिर कभी भी लौट कर नहीं आए। इस प्रकार तीनों लोकों का दुख दूर हो गया। जो मनुष्य इस चरित्र को पढ़ता, सुनता अथवा सुनाता है, उसे दोनों लोकों में आनंद प्राप्त होता है। ओम नमः शिवाय। पांचवा ज्योतिर्लिंग है केदारनाथ। भारतीय राज्य उत्तराखंड में गिरिराज हिमालय की केदार नामक चोटी पर देश के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक सर्वोच्च केदारेश्वर ज्योतिर्लिंग का मंदिर स्थित है। इस संपूर्ण क्षेत्र को केदारनाथ धाम के नाम से जाना जाता है। यह स्थान छोटा चार धाम में से एक है। केदारनाथ धाम और मंदिर के संबंध में कई कथाएं जुड़ी हुई हैं। आइए जानते हैं केदारनाथ धाम से जुड़ी रहस्यमयी जानकारी। पौराणिक कथा के अनुसार स्वयंभुव मनु की आकृति नामक बड़ी पुत्री का विवाह रुचि नामक मुनि के साथ हुआ था। रुचि ने संतान प्राप्ति हेतु भगवान विष्णु जी का बड़ा तप किया। जब विष्णु जी ने दर्शन देकर उनसे वरदान मांगने के लिए कहा, तब रुचि ने उनसे यह प्रार्थना की कि हे प्रभु, मैं आपके समान पुत्र चाहता हूँ। भगवान विष्णु जी उसकी प्रार्थना स्वीकार करके अंतर्धान हो गए। उसके कुछ समय बाद भगवान विष्णु जी ने स्वयं ही आकृति के पेट से दो रूपों में जन्म लिया।
दोनों बालकों का नाम नर और नारायण रखा गया। रुचि तथा आकृति ने उन दोनों को भगवान विष्णु का अवतार जानकर दीक्षा दी। उसके बाद वे दोनों नर और नारायण तपस्या करने के हेतु केदार पर्वत पर जा पहुंचे। हिमालय के केदार श्रृंग पर भगवान विष्णु के अवतार महातपस्वी श्री नर और नारायण ऋषि ने तपस्या करनी शुरू कर दी। महातपस्वी श्री नर और नारायण ने बहुत वर्षों तक भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए बड़ी कठिन तपस्या की। कई हजार वर्षों तक वे निराहार रहकर एक पैर पर खड़े होकर शिव नाम का जप करते रहे। इस तपस्या से सारे लोकों में उनकी चर्चा होने लगी। देवता, ऋषि मुनि, यक्ष, गंधर्व सभी उनकी साधना और संयम की प्रशंसा करने लगे। चराचर के पितामह ब्रह्मा जी और सबका पालन पोषण करने वाले भगवान विष्णु भी महातपस्वी नर नारायण के तप की भूरी भूरी प्रशंसा करने लगे। अंत में भगवान शंकर जी भी उनकी उस कठिन साधना से प्रसन्न हो उठे। उन्होंने प्रत्यक्ष प्रकट होकर उन दोनों ऋषियों को दर्शन दिए। नर और नारायण ने भगवान भोलेनाथ के दर्शन से भाव विह्वल और आनंद विभोर होकर बहुत प्रकार की पवित्र स्तुतियों और मंत्रों से उनकी पूजा अर्चना की। भगवान शिवजी ने अत्यंत प्रसन्न होकर उनसे वर मांगने के लिए कहा। भगवान शिव की यह बात सुनकर दोनों ऋषियों ने उनसे कहा, देवाधिदेव महादेव, यदि आप हम पर प्रसन्न हैं तो भक्तों के कल्याण हेतु आप सदा सर्वदा के लिए अपने स्वरूप को यहाँ स्थापित करने की कृपा करें। आपके यहाँ निवास करने से यह स्थान सभी प्रकार से अत्यंत पवित्र हो उठेगा। यहाँ आपका दर्शन पूजन करने वाले मनुष्यों को आपकी अविनाशिनी भक्ति प्राप्त हुआ करेगी। प्रभु, आप मनुष्यों के कल्याण और उनके उद्धार के लिए अपने स्वरूप को यहाँ स्थापित करने की हमारी प्रार्थना अवश्य ही स्वीकार करें। उनकी प्रार्थना सुनकर भगवान शिव ने ज्योतिर्लिंग के रूप में वहां वास करना स्वीकार किया। केदारनाथ पर्वतराज हिमालय के केदार नामक श्रृंग पर स्थित होने के कारण इस ज्योतिर्लिंग को श्री केदारेश्वर ज्योतिर्लिंग के रूप में जाना जाता है। भगवान शिव से वर मांगते हुए नर और नारायण ने इस ज्योतिर्लिंग और इस पवित्र स्थान के विषय में जो कुछ कहा है वह अक्षरशः सत्य है। इस ज्योतिर्लिंग के दर्शन पूजन तथा यहाँ स्नान करने से भक्तों को लौकिक फलों की प्राप्ति होने के साथ साथ अचल शिव भक्ति तथा मोक्ष की प्राप्ति भी हो जाती है।
केदार घाटी में दो पहाड़ हैं, नर और नारायण पर्वत। विष्णु के चौबीस अवतारों में से एक नर और नारायण ऋषि की यह तपोभूमि है। दूसरी ओर बद्रीनाथ धाम है, जहां भगवान विष्णु विश्राम करते हैं। कहते हैं कि सतयुग में बद्रीनाथ धाम की स्थापना नारायण ने की थी। केदारनाथ मंदिर से जुड़ी एक पांडव कथा भी है, जिसके अनुसार मान्यता है कि महाभारत के बाद पांडव अपने गोत्र बंधुओं की हत्या के पाप से मुक्ति के लिए भगवान शिव की शरण में जाना चाहते थे और इसके लिए वह भगवान शिव की खोज करने हिमालय की ओर गए। तब भगवान शिव अंतर्ध्यान होकर केदार में जा बसे। पांडव भी उनके पीछे केदार पर्वत पर पहुंच गए। तब भगवान शिव ने पांडवों को आता देखकर भैंसे का रूप धारण कर लिया और पशुओं के बीच में चले गए। भगवान शिव के दर्शन पाने के लिए पांडवों ने एक योजना बनाई और भीम ने विशाल रूप धारण कर अपने दोनों पैर केदार पर्वत के दोनों ओर फैला दिए। सभी पशु भीम के पैरों के बीच से गुजर गए, लेकिन जब भैंसे के रूप में भगवान शिव भीम के पैर के नीचे से निकले, तभी भगवान शिव को पहचान कर भीम ने भैंसे को पकड़ना चाहा तो वह धरती में समाने लगा। तब भीम ने भैंसे का पिछला भाग कसकर पकड़ लिया। भगवान शिव पांडवों की भक्ति से प्रसन्न हुए और उन्हें दर्शन देकर पाप से मुक्त कर दिया। जिस स्थान पर भीम ने इस कार्य को किया था, उसे वर्तमान में केदारनाथ धाम के नाम से जाना जाता है। कहा जाता है कि तभी से भगवान शिव यहाँ पर भैंसे की पीठ की आकृति के रूप में पूजे जाते हैं। मान्यता है कि इस भैंसे का मुख नेपाल में निकला, जहां भगवान शिव की पूजा पशुपतिनाथ के रूप में की जाती है। केदारनाथ और पशुपतिनाथ मिलकर पूर्ण शिवलिंग बनता है। केदारनाथ मंदिर उत्तराखंड के रुद्रप्रयाग जिले में स्थित है। इसे अर्ध ज्योतिर्लिंग कहते हैं। नेपाल के पशुपतिनाथ मंदिर को मिलाकर यह पूर्ण होता है। यहाँ स्थित स्वयंभू शिवलिंग अति प्राचीन है। यहाँ के मंदिर का निर्माण जन्मेजय ने कराया था और जीर्णोद्धार आदि शंकराचार्य ने किया था। पुराणों में इस मंदिर के लुप्त हो जाने के बारे में भी भविष्यवाणी की गई है। पुराणों की भविष्यवाणी के अनुसार इस समूचे क्षेत्र के तीर्थ लुप्त हो जाएंगे। माना जाता है कि जिस दिन नर और नारायण पर्वत आपस में मिल जाएंगे, बद्रीनाथ का मार्ग पूरी तरह बंद हो जाएगा और भक्त बद्रीनाथ के दर्शन नहीं कर पाएंगे।
उस दिन वर्तमान बद्रीनाथ धाम और केदारेश्वर धाम लुप्त हो जाएंगे और वर्षों बाद भविष्य में भविष्य बद्री नामक नए तीर्थ का उद्गम होगा। केदारेश्वर ज्योतिर्लिंग भारत खंड के निवासियों के संपूर्ण पापों को दूर करने वाला है। उसके दर्शन करने मात्र से ही संपूर्ण मनोकामना सिद्ध हो जाती है। यदि कोई व्यक्ति जो केदारेश्वर ज्योतिर्लिंग का दर्शन करने जा रहा हो मार्ग में ही मृत्यु को प्राप्त हो जाए तो उसे भी मुक्ति मिलती है। केदारेश्वर ज्योतिर्लिंग की महिमा अपार है। ओम नमः शिवाय। भगवान शंकर के बारह ज्योतिर्लिंग में भीमाशंकर ज्योतिर्लिंग का छठा स्थान है। यह ज्योतिर्लिंग महाराष्ट्र के पुणे से लगभग सौ किलोमीटर दूर सह्याद्री पर्वत पर स्थित है। इस मंदिर में स्थापित शिवलिंग को भगवान के रूप में पूजा जाता है। इस मंदिर में स्थापित शिवलिंग काफी बड़ा और मोटा है, जिसके कारण इस मंदिर को मोटेश्वर महादेव के नाम से भी जाना जाता है। इस मंदिर के पास ही भीमा नदी बहती है, जो कृष्णा नदी में जाकर मिल जाती है। इस ज्योतिर्लिंग की स्थापना के विषय में कुंभकर्ण पुत्र भीम की एक कथा प्रसिद्ध है। कथा के अनुसार कहते हैं कि महाबली राक्षसराज रावण के भाई कुंभकर्ण की पत्नी करकटी लंका में न रहकर एक पर्वत पर रहती थी। एक बार यात्रा के दौरान रावण के भाई कुंभकर्ण को करकटी नाम की एक महिला एक पर्वत पर मिली थी, जिसे देखकर कुंभकर्ण उस पर मोहित हो गया और उससे विवाह कर लिया। विवाह के बाद कुंभकर्ण लंका लौट आया, लेकिन करकटी पर्वत पर ही रही। कुछ समय बाद करकटी को एक पुत्र हुआ, जिसका नाम भीम रखा गया। भगवान राम ने जब कुंभकर्ण का वध किया तब भीम छोटा बालक था। उसके होश संभालने के पूर्व ही भगवान राम के द्वारा कुंभकर्ण का वध कर दिया गया था। कुंभकर्ण की मृत्यु के बाद करकटी ने अपने पुत्र को देवताओं के छल से दूर रखने का फैसला किया। करकटी ने भीम को कुंभकर्ण वध का बदला लेने के लिए बलवान बनाने का प्रण किया। वह कामरूप प्रदेश में अपनी मां के साथ रहता था। उसने अपने पिता को कभी देखा न था। समय बीतने पर भीम जवान हो गया। उसके बड़ा होने पर भीम को उसकी माता ने उसके पिता कुंभकर्ण की मृत्यु के बारे में सारी बातें बताईं।
भगवान विष्णु के अवतार श्री रामचंद्र जी द्वारा अपने पिता के वध की बात सुनकर वह महाबली राक्षस क्रोधित हो उठा। उसने देवताओं से बदला लेने का निश्चय किया। अब वह निरंतर भगवान श्री हरि के वध का उपाय सोचने लगा। उसने अपने अभीष्ट की प्राप्ति के लिए एक हजार वर्ष तक कठिन तपस्या की। भीम ने अपने पिता के वध का बदला लेने के लिए वन में जाकर भगवान ब्रह्मा जी की कठिन तपस्या की और उसकी कठोर तपस्या से प्रसन्न होकर ब्रह्मा जी ने उसे बहुत ताकतवर और लोक विजयी होने का वरदान दे दिया। वरदान पाकर भीम बहुत शक्तिशाली हो चुका था। अब तो वह राक्षस ब्रह्मा जी के उस वरदान के प्रभाव से सारे प्राणियों को पीड़ित करने लगा। उसने देवलोक पर आक्रमण करके देवराज इंद्र आदि सारे देवताओं को हरा दिया और देवलोक पर अधिकार कर लिया। उसने देवताओं को वहां से बाहर निकाल दिया। अब पूरे देवलोक पर भीम का अधिकार हो चुका था। इसके बाद उसने वरदान के प्रभाव से भगवान श्रीहरि को भी युद्ध में परास्त किया। इस प्रकार धीरे धीरे उसने सारे लोकों पर अपना अधिकार जमा लिया। उसके अत्याचार से वेदों, पुराणों, शास्त्रों और स्मृतियों का सर्वत्र एकदम लोप हो गया। वह किसी को कोई भी धार्मिक कृत्य नहीं करने देता था। इस प्रकार यज्ञ, दान, तप, स्वाध्याय आदि के सारे काम एकदम रुक गए। उसी समय के दौरान राजा सुदक्षिण कामरूप देश के राजा थे। वे परम शिव भक्त थे। कामरूप नरेश सुदक्षिण को कामरूपेश्वर भी कहा जाता है। एक दिन भीम ने सुदक्षिण को शिवलिंग की पूजा करते हुए देख लिया, जिसके बाद भीम ने सुदक्षिण को भगवान की पूजा छोड़कर उसकी पूजा करने के लिए कहा। राजा के बात न मानने पर भीम ने कामरूप देश पर भी आक्रमण किया और कामरूप के परम शिव भक्त राजा सुदक्षिण पर आक्रमण करके उन्हें मंत्रियों, अनुचरों सहित बंदी बना लिया। भीम के अत्याचार की भीषणता से घबराकर ऋषि मुनि और देवगण भगवान शिव की शरण में गए और उनसे अपना तथा अन्य सारे प्राणियों का दुख कहा। उनकी यह प्रार्थना सुनकर भगवान शिव ने कहा, मैं शीघ्र ही उस अत्याचारी राक्षस का संहार करूंगा। उसने मेरे प्रिय भक्त कामरूप नरेश सुदक्षिण को भी सेवकों सहित बंदी बना लिया है।
वह अत्याचारी असुर अब और अधिक जीवित रहने का अधिकारी नहीं रह गया है। भगवान शिव से यह आश्वासन पाकर ऋषि मुनि और देवगण अपने अपने स्थान को वापस लौट गए। राजा सुदक्षिण ने कारागार में शिवलिंग की स्थापना करके विधि पूर्वक पूजन पाठ शुरू कर दिया। उसकी नित्य शिव आराधना से प्रेरित होकर अन्य बंदी भी शिव भक्ति करने लगे। भीम को जब राजा सुदक्षिण के पूजन का पता चला तब वह क्रोधित होकर कारागार में राजा सुदक्षिण को मारने पहुंचा। कारागार में राजा सुदक्षिण शिवलिंग के सामने पूजन कर रहे थे, तब भीम ने पार्थिव शिवलिंग पर तलवार से प्रहार किया। उसकी तलवार शिवलिंग को छू भी नहीं पाई और उस शिवलिंग से शिवजी प्रकट हो गए। भगवान शिव ने अपनी हुंकार मात्र से उस राक्षस भीम को वहीं जलाकर भस्म कर दिया। इस प्रकार भीम की मृत्यु हो गई। भगवान शिव जी का यह अद्भुत कृत्य देखकर सारे ऋषि मुनि और देवगण वहां एक होकर उनकी स्तुति करने लगे। उन लोगों ने भगवान शिव से प्रार्थना की कि महादेव, आप लोक कल्याण के लिए अब सदा के लिए यहीं निवास करें। यह क्षेत्र शास्त्रों में अपवित्र बताया गया है। आपके निवास से यह परम पवित्र पुण्य क्षेत्र बन जाएगा। भगवान शिव ने सबकी यह प्रार्थना स्वीकार कर ली। वहां वह ज्योतिर्लिंग के रूप में सदा के लिए निवास करने लगे। इस स्थान पर भीम से युद्ध करने की वजह से इस ज्योतिर्लिंग का नाम भीमाशंकर पड़ गया। उनका यह ज्योतिर्लिंग भीमाशंकर या भीमेश्वर के नाम से विख्यात हुआ। इस ज्योतिर्लिंग की महिमा अमोघ है। इसके दर्शन का फल कभी व्यर्थ नहीं जाता। भक्तों की सभी मनोकामनाएं यहाँ आकर पूर्ण हो जाती हैं। ओम नमः शिवाय। सातवां ज्योतिर्लिंग है काशी विश्वनाथ। श्री विश्वनाथ ज्योतिर्लिंग उत्तर भारत की प्रसिद्ध नगरी काशी में स्थित है। इस नगरी का प्रलय काल में भी लोप नहीं होता है। उस समय भगवान शंकर अपनी वासभूमि इस पवित्र काशी नगरी को अपने त्रिशूल पर धारण कर लेते हैं और सृष्टि काल आने पर पुनः यथास्थान रख देते हैं। सृष्टि की आदिस्थली भी इसी नगरी को बताया जाता है। भगवान विष्णु ने इसी स्थान पर सृष्टि कामना से तपस्या करके भगवान शंकर जी को प्रसन्न किया था। अगस्त्य मुनि ने भी इसी स्थान पर अपनी तपस्या द्वारा भगवान शिव को संतुष्ट किया था। इस मंदिर को विश्वेश्वर नाम से भी जाना जाता है।
इस शब्द का अर्थ होता है ब्रह्मांड का शासक। इस पवित्र नगरी की महिमा ऐसी है कि यहाँ जो भी प्राणी अपने प्राण त्याग करता है उसे मोक्ष की प्राप्ति होती है। भगवान शंकर उसके कान में तारक मंत्र का उपदेश करते हैं। इस मंत्र के प्रभाव से पापी से पापी प्राणी भी सहज ही भवसागर की बाधाओं से पार हो जाते हैं। काशी नगरी की उत्पत्ति तथा उसकी भगवान शिव की प्रियतमा बनने की कथा स्कंद पुराण के काशी खंड में वर्णित है। कथा के अनुसार भगवान शंकर पार्वती जी से विवाह करके कैलाश पर्वत रह रहे थे, लेकिन वहां अपने पिता के घर में विवाहित जीवन बिताना पार्वती जी को अच्छा न लगता था। एक दिन उन्होंने भगवान शिव से कहा, आप मुझे अपने घर ले चलिए, मुझे यहाँ रहना अच्छा नहीं लगता। सारी लड़कियां शादी के बाद अपने पति के घर जाती हैं, मुझे अपने पिता के घर में ही रहना पड़ रहा है। भगवान शिव ने उनकी यह बात स्वीकार कर ली। माता पार्वती ने आग्रह कर भगवान शिव को एक शांति प्रिय स्थान चुनने के लिए कहा। तब राजा दिवोदास की वाराणसी नगरी शिव को बहुत प्रिय लगी। वह माता पार्वती जी को साथ लेकर अपनी पवित्र नगरी काशी में आ गए। भगवान शिव के लिए इसे शांतिपूर्ण बनाने के लिए निकुंभ नामक एक शिवगण ने वाराणसी शहर को निर्जन कर दिया, जिससे राजा दिवोदास अत्यंत दुखी हुए और उन्होंने ब्रह्मा जी की घोर तपस्या कर उन्हें प्रसन्न किया और उनसे अपने दुख का कारण बताया तथा निवारणार्थ राजा ने कहा कि देवताओं को देवलोक को शोभ्यमान करना चाहिए, पृथ्वी लोक हम मनुष्यों हेतु है। फिर ब्रह्मा जी के आग्रह करने पर भगवान शिव मंदराचल पर्वत की ओर चले गए, परंतु वह अपने काशी मोह को त्याग न सके। भगवान विष्णु से शिव की यह व्याकुलता सही नहीं गई। तब उन्होंने राजा को तपोवन में प्रस्थान करने का आदेश दिया, जिससे प्रसन्न काशी ने करवट लिया और शिव काशी के हो गए। यहाँ आकर वह विश्वनाथ ज्योतिर्लिंग के रूप में स्थापित हो गए। इस ज्योतिर्लिंग के दर्शन पूजन द्वारा मनुष्य समस्त पापों तापों से छुटकारा पा जाता है। प्रतिदिन नियम से श्री विश्वनाथ के दर्शन करने वाले भक्तों के योगक्षेम का समस्त भार भगवान शंकर अपने ऊपर ले लेते हैं।
ऐसा भक्त उनके परम धाम का अधिकारी बन जाता है। भगवान शिवजी की कृपा उस पर सदैव बनी रहती है। ऐसा माना जाता है कि वाराणसी शहर भगवान शिव के त्रिशूल पर टिका हुआ है। काशी विश्वनाथ मंदिर को सोने का मंदिर भी कहा जाता है। मंदिर के गुंबद को सोने का बनाया गया है, जिसके लिए पंजाब के महाराजा रणजीत सिंह ने सोना दान में दिया था। ऐसी मान्यता है कि पवित्र नदी गंगा में स्नान करके काशी विश्वनाथ मंदिर में दर्शन करने से मोक्ष की प्राप्ति होती है। मंदिर के गर्भगृह में मंडप और शिवलिंग है। यह चांदी की चौकोर वेदी में स्थापित हैं। वहीं मंदिर परिसर में काल भैरव, भगवान विष्णु और विरूपाक्ष गौरी के मंदिर भी हैं। ऐसा माना जाता है कि जब पृथ्वी का निर्माण हुआ तो सूर्य की पहली किरण काशी पर ही पड़ी थी। इस मंदिर के दर्शन के लिए आदि शंकराचार्य, संत एकनाथ, रामकृष्ण परमहंस, स्वामी विवेकानंद, महर्षि दयानंद और गोस्वामी तुलसीदास भी आए। इस परम पवित्र नगरी के उत्तर की तरफ ओंकार खंड, दक्षिण में केदार खंड और बीच में विश्वेश्वर खंड है। ओम नमः शिवाय। आठवां ज्योतिर्लिंग है त्र्यंबकेश्वर। त्र्यंबकेश्वर ज्योतिर्लिंग बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है। यहाँ पर भगवान शिव प्रकाश के स्तंभ के रूप में प्रकट हुए थे। ये मंदिर भारत के महाराष्ट्र राज्य में नासिक के पास त्र्यंबक में स्थित है। ज्योति का अर्थ है प्रकाश या ज्योति और लिंग का अर्थ है प्रतीक या संकेत। ज्योतिर्लिंग का अर्थ है शिव के प्रकाश का संकेत। ज्योतिर्लिंग भगवान शिव की सार्वभौमिकता, अनंतता और सर्वशक्तिमानता का प्रतीक है। ज्योतिर्लिंग में शिव के विभिन्न स्वरूप, कृपा, आशीर्वाद, महिमा और कथाएं प्रतिबिंबित होती हैं। त्र्यंबकेश्वर ज्योतिर्लिंग की सबसे बड़ी विशेषता ये है कि यहाँ ब्रह्मा, विष्णु और महेश तीनों ही विराजित हैं। अन्य सभी ज्योतिर्लिंगों में केवल भगवान शिव ही विराजित हैं। मंदिर के अंदर एक छोटे से गड्ढे में तीन छोटे छोटे लिंग है जो ब्रह्मा, विष्णु और महेश इन तीनों देवों के प्रतीक माने जाते हैं और इसे सोने से बने मुकुट के आकार के आभूषण से ढका हुआ है।
शिव पुराण में श्री त्र्यंबकेश्वर ज्योतिर्लिंग कथा और उसकी महिमा दी गई है। इस कथा के अनुसार प्राचीन काल में त्र्यंबक गौतम ऋषि की तपोभूमि थी। गौतम ऋषि शिव जी के परम भक्त थे। वह अपने मस्तक पर भस्म लगाते, सब अंगों में रुद्राक्ष धारण करते तथा हर समय शिव जी के नाम का जप किया करते थे। वह राजा जनक के पुरोहित थे। उनकी अहिल्या नामक पत्नी परम पतिव्रता थी। जब उनके पुत्र उत्पन्न हुए तब वह अपने शिष्यों तथा परिवार सहित दक्षिण दिशा में जो ब्रह्मगिरी है वहां चले गए थे। इसके बाद उन्होंने वहीं रहकर दस हजार वर्षों तक तपस्या की थी। एक समय ऐसा आया जब वहां सौ वर्षों तक बड़ा भयानक सूखा पड़ा और पानी की एक बूंद भी नहीं बरसी। कहीं एक भी गीला पत्ता भी नहीं दिखाई देता था। फिर जीवों का आधारभूत जल कहाँ से दिखाई देता? कोई भी वृक्ष हरा न रहा। गर्मी बढ़ जाने के कारण अधिकांश जीव जलकर भस्म हो गए। वहां रहने वाले सभी लोग बहुत व्याकुल हो गए। ऋषि मुनि योग धारण करके अपनी स्त्रियों सहित किसी प्रकार समय व्यतीत करने लगे। उस समय मुनि, मनुष्य, पशु, पक्षी और मृग सब वहां से दसों दिशाओं को चले गए। उस समय संसार को व्याकुल देखकर गौतम ऋषि ने वर्षा होने के हेतु वरुण देवता का तप करना आरंभ किया। परोपकार से बढ़कर संसार में अन्य कोई धर्म नहीं है। इन सज्जन पुरुषों का ये स्वभाव होता है कि वे दूसरों की भलाई के लिए अनेक प्रयत्न करते हैं तथा दूसरों को सुख पहुंचाने के लिए स्वयं कष्ट सहते हैं। जब गौतम ऋषि ने अहिल्या सहित अत्यंत उग्र तप किया, तब वरुण देव ने प्रसन्न होकर उन्हें दर्शन दिए और वरदान मांगने के लिए कहा। उस समय गौतम ऋषि ने उनसे ये प्रार्थना की कि आप मेरे मनोरथ को पूर्ण करने हेतु वर्षा कीजिए। ये सुनकर वरुण ने उत्तर दिया कि महामुने, ये तो देवताओं के विधान के विरुद्ध है, ये तो केवल परमेश्वर ही पूरा कर सकते हैं। लाभ, जीवन मरण, वर्षाकाल, यश, निंदा, पाप, जय पराजय, उत्पत्ति, प्रलय तथा नरक, स्वर्ग आदि बातें भगवान सदाशिव के अधीन हैं। वे परब्रह्म तथा सबके स्वामी हैं। वर्षा होना या ना होना भी उन्हीं की इच्छा पर निर्भर करता है, इसलिए हम तुम्हें ऐसा वरदान नहीं दे सकते। परंतु हे गौतम, एक बात ये भी है कि यदि हम तुम्हें वरदान नहीं देते तो ये कार्य भी धर्म के विरुद्ध होगा। इसलिए अब तुम कृपा करके कोई ऐसा वर मांगो जिसे हम प्रसन्नता पूर्वक दे सकें।
वरुण देवता की बात सुनकर गौतम ऋषि ने कहा, अच्छा, यदि ऐसा है तो आप मुझे एक अक्षय जल का कुंड दे दीजिए। इससे मेरी बात भी रह जाएगी और आपका आगमन भी सार्थक रहेगा। गौतम ऋषि की ये बात सुनकर वरुण देवता ने अत्यंत प्रसन्न होकर गौतम ऋषि की प्रशंसा की और एक अक्षय कमल देते हुए ये कहा कि हे ऋषि, तुम पृथ्वी में एक गड्ढा बनाओ और उस गड्ढे में इस अक्षय कमल को डाल दो। हमारी कृपा से वह गड्ढा हमेशा जल से भरा रहेगा। वरुण देव की आज्ञानुसार गौतम ऋषि ने पृथ्वी में एक गड्ढा खोदा और उस गड्ढे में अक्षय कमल को डाल दिया। उसे जल से परिपूर्ण कर देने के उपरांत वरुण देव ने कहा, हे ऋषि, ये गड्ढा जिसका विस्तार एक हाथ है, परम पवित्र तीर्थ होकर तुम्हारे नाम से प्रसिद्ध होगा और सदैव जल से परिपूर्ण बना रहेगा। जो लोग इस तीर्थ की सेवा करेंगे उन्हें संपूर्ण मनोरथों की प्राप्ति होगी। ऐसा कहकर महर्षि गौतम से प्रसन्न होकर वरुण देवता अंतर्धान हो गए। उस समय गौतम ऋषि अपनी पत्नी सहित उस कुंड का जल पीकर अत्यंत आनंदित हुए। गौतम ऋषि ने उस कुंड के समीप खेती कर आए। बहुत जल्दी ही ये समाचार चारों ओर फैल गया। ये समाचार पाकर बहुत से ऋषि मुनि अपनी अपनी पत्नियों एवं शिष्यों सहित चारों ओर से आकर उसी स्थान के समीप रहने लगे। इस प्रकार उस कुंड के आसपास एक बहुत बड़ा तथा श्रेष्ठ नगर बस गया। भूख प्यास से व्याकुल मनुष्यों ने वहां आकर प्रसन्नता प्राप्त की। वरुण देवता के वरदान के कारण उस गौतम कुंड का ये प्रभाव था कि उसमें से चाहे जितना जल भरा जाए, परंतु वह कभी भी कम नहीं होता था। अब वहां तरह तरह के धान्य, भांति भांति के वृक्ष और अनेक प्रकार के फल फूल लहलहा उठे। ये समाचार सुनकर दूसरे सहस्त्रों ऋषि मुनि, पशु पक्षी तथा बहुसंख्यक जीव वहां जाकर रहने लगे। वह वन इस भूमंडल में बड़ा सुंदर हो गया। उस अक्षय जल के संयोग से अब सूखा वहां के लिए दुखदायिनी नहीं रह गया। उस वन में अनेक शुभ कर्म परायण ऋषि अपने शिष्य, भार्या और पुत्र आदि के साथ वास करने लगे। उन्होंने कालक्षेप करने के लिए वहां धान बोआ दिए। गौतम जी के प्रभाव से उस वन में सब ओर आनंद छा गया। एक दिन शिवजी की माया के वशीभूत होकर गौतम ऋषि ने अत्यंत अहंकार में भरकर अपने शिष्यों को उस कुंड से शीघ्रता पूर्वक जल लाने के लिए भेजा।
जिस समय गौतम के शिष्य उस कुंड के तट पर पहुंचे, उसी समय मुनियों की अन्य स्त्रियां भी अपने घड़ों में पानी भरने के लिए वहां पहुंची। उन्होंने गौतम ऋषि के शिष्यों से कहा कि पहले हम पानी भर लें, उसके बाद तुम पानी भर लेना। ये सुनकर गौतम ऋषि के शिष्य बिना पानी भरे ही अहिल्या के पास लौट गए और उनसे ये कहने लगे कि मुनियों की स्त्रियों ने हमें पानी नहीं भरने दिया। तब अहिल्या उन शिष्यों को साथ लेकर कुंड पर जा पहुंची और वहां खड़े होकर अपने सामने गौतम ऋषि के शिष्यों को जल भरवाकर घर को लौट आई। अहिल्या का ऐसा करना मुनियों की पत्नियों को अच्छा नहीं लगा और वह अत्यंत क्रोधित होकर बिना पानी लिए ही अपने घर लौट गईं। इस प्रकार वहां गौतम ऋषि के आश्रम में जाकर बसे हुए ऋषि मुनियों की स्त्रियां जल के प्रसंग को लेकर अहिल्या पर नाराज हो गईं और अपने पतियों को रो रो कर झूठी सच्ची बातें मिलाकर सब हाल सुनाने लगी। उन्होंने अपने पतियों को उकसाया। उन स्त्रियों की बात सुनकर ऋषि मुनियों ने अत्यंत क्रोधित होकर गौतम ऋषि का अनिष्ट करने का निश्चय किया। उन लोगों ने गौतम का अनिष्ट करने के लिए गणेश जी की आराधना की। कुछ समय बाद उनकी सेवा से संतुष्ट होकर गणपति ने उनको दर्शन दिए। भक्त पराधीन गणेश जी ने प्रकट होकर वर मांगने के लिए कहा। तब ये ऋषि मुनि बोले, भगवन, यदि आप हमें वर देना चाहते हैं तो ऐसा कोई उपाय कीजिए जिससे समस्त ऋषि डांट फटकार कर ऋषि गौतम को आश्रम से बाहर निकाल दें। गणेश जी ने कहा, ऋषियों, तुम सब लोग सुनो, इस समय तुम उचित कार्य नहीं कर रहे हो। बिना किसी अपराध के उन पर क्रोध करने के कारण तुम्हारी हानि ही होगी। जिन्होंने पहले उपकार किया हो उन्हें यदि दुख दिया जाए तो वह अपने लिए हितकारक नहीं होता। जब उपकारी को दुख दिया जाता है तब उससे इस जगत में अपना ही नाश होता है। जैसी आप लोगों ने की है ऐसी तपस्या करके उत्तम फल की सिद्धि की जाती है। स्वयं ही शुभ फल का परित्याग करके अहितकारक फल को नहीं ग्रहण किया जाता। ब्रह्मा जी ने ये कहा है कि असाधु कभी साधुता को और साधु कभी असाधुता को ग्रहण नहीं करता। ये बात निश्चय ही ठीक जान पड़ती है। पहले उपवास के कारण जब तुम लोगों को दुख भोगना पड़ा था तब महर्षि गौतम ने जल की व्यवस्था करके तुम्हें सुख दिया, परंतु इस समय तुम सब लोग उन्हें दुख दे रहे हो। संसार में ऐसा कार्य करना कदापि उचित नहीं। ये मुनिश्रेष्ठ गौतम तुम्हें निश्चय ही सुख देंगे।
इसलिए उनके साथ छल करना कदापि उचित नहीं। शिवजी की प्रसन्नता के कारण ऋषि गौतम का कोई अनिष्ट ना होगा, परंतु शिवजी की इच्छा के विरुद्ध होने के कारण तुम सब लोग अत्यंत दुख उठाओगे। इस बात पर तुम सब लोग सर्वथा विचार कर लो। स्त्रियों की शक्ति से मोहित हुए तुम लोग यदि मेरी बात नहीं मानोगे तो मेरी ये बात मानकर चलो कि तुम्हारा ये बर्ताव गौतम के लिए अत्यंत हितकारक ही होगा। इसलिए तुम लोग कोई दूसरा वर मांगो। महात्मा गणेश ने ऋषियों से जो ये बात कही वह यद्यपि उनके लिए हितकर थी तो भी उन्होंने इसे नहीं स्वीकार किया। तब भक्तों के अधीन होने के कारण शिव कुमार महात्मा गणेश ने कहा, तुम लोगों ने जिस वस्तु के लिए प्रार्थना की है उसे मैं अवश्य करूंगा। इसके बाद जो होना होगा वह होकर ही रहेगा। इतना कहकर गणेश जी अंतर्धान हो गए। वहां गौतम के खेत में जो धान और जौ थे। इसके बाद गणेश जी एक दुर्बल गाय बनकर उनके खेत में गए। दिए हुए वर को पूरा करने के लिए वह गौ कांपती हुई वहां खेत में जाकर धान और जौ चरने लगी। इसी समय दैववश गौतम ऋषि वहां आ गए। गौ माता के प्रति दिल में दया होने के कारण गौतम ऋषि मुट्ठी भर तिनके लेकर उन्हीं से उस गौ को हाँकने लगे। उन तिनकों का स्पर्श होते ही वह गौ पृथ्वी पर गिर पड़ी और ऋषि के देखते देखते उसी क्षण मर गई। वे दूसरे द्वेषी ऋषि मुनि और उनकी दुष्ट स्त्रियां वहां छिपे हुए सब कुछ देख रहे थे। उस गौ के गिरते ही वे सभी सामने आ गए और सबके सब बोल उठे, गौतम तुमने ये क्या कर डाला? गौतम ऋषि भी आश्चर्यचकित हो अहिल्या को बुलाकर व्यथित हृदय से दुखपूर्वक बोले, देवी ये क्या हो गया, कैसे हो गया? ऐसा लगता है कि परमेश्वर मुझ पर कुपित हो गए हैं। अब क्या करूं, कहाँ जाऊं? मुझे गौ हत्या लग गई। इसी समय ब्राह्मण और उनकी पत्नियां गौतम को डांटने लगीं और दुर्वचनों द्वारा अहिल्या को पीड़ित करने लगीं। उनके दुर्बुद्धि शिष्य और पुत्र भी गौतम ऋषि को बारंबार फटकारने और धिक्कारने लगे। ब्राह्मण बोले, अब तुम्हें अपना मुंह नहीं दिखाना चाहिए, यहां से जाओ, कहीं और चले जाओ। गौ हत्यारे का मुंह देखने पर तत्काल वस्त्र सहित स्नान करना चाहिए। जब तक तुम इस आश्रम में रहोगे तब तक अग्निदेव और पितर हमारे दिए हुए किसी भी हव्य कव्य को ग्रहण नहीं करेंगे। इसलिए पापी गौ हत्यारे, तुम परिवार सहित यहाँ से कहीं और चले जाओ, विलंब न करो। ऐसा कहकर उन सब ने उन्हें पत्थरों से मारना आरंभ कर दिया।
वे गालियां दे देकर गौतम और अहिल्या को सताने लगे। उन दुष्टों के मारने और धमकाने पर गौतम ऋषि बोले, मुनियों, मैं यहाँ से कहीं और जाकर रहूंगा। ऐसा कहकर गौतम ऋषि अपनी पत्नी अहिल्या के साथ उस स्थान से तत्काल निकल गए और उन सबकी आज्ञा से एक कोस दूर जाकर उन्होंने अपने लिए एक आश्रम बनाया। लेकिन वह ऋषि मुनि अब भी संतुष्ट नहीं थे। वह वहां जाकर गौतम ऋषि से कहने लगे कि जब तक तुम्हारे ऊपर गौ हत्या लगी है तब तक तुम्हें कोई यज्ञ यागादि कर्म नहीं करना चाहिए। किसी भी वैदिक देवयज्ञ या पितृयज्ञ के अनुष्ठान का तुम्हें अधिकार नहीं रह गया है। मुनिवर गौतम उनके कथनानुसार किसी तरह एक पक्ष बिताकर उस दुख से दुखी होकर बारंबार उन मुनियों से अपनी शुद्धि के लिए प्रार्थना करने लगे। उनके दीन भाव से प्रार्थना करने पर उन ब्राह्मणों ने कहा, गौतम, तुम अपने पाप को प्रकट करते हुए तीन बार सारी पृथ्वी की परिक्रमा करो, फिर लौटकर यहाँ एक महीने तक व्रत करो। उसके बाद इस ब्रह्मगिरी की एक सौ एक परिक्रमा करने के पश्चात तुम्हारी शुद्धि होगी। अथवा यहाँ गंगा जी को ले आकर उन्हीं के जल से स्नान करो तथा एक करोड़ पार्थिवलिंग बनाकर महादेव जी की आराधना करो। फिर गंगा में स्नान करके इस पर्वत की ग्यारह बार परिक्रमा करो। तत्पश्चात सौ घड़ों के जल से पार्थिव शिवलिंग को स्नान कराने पर तुम्हारा उद्धार होगा। उन ऋषियों के इस प्रकार कहने पर गौतम ने बहुत अच्छा कहकर उनकी बात मान ली। वे बोले, मुनिवरों, मैं आप लोगों की आज्ञा से यहाँ पार्थिव पूजन तथा ब्रह्मगिरी की परिक्रमा करूंगा। ऐसा कहकर मुनि श्रेष्ठ गौतम ने उस पर्वत की परिक्रमा करने के पश्चात पार्थिव लिंगों का निर्माण करके उनका पूजन किया। साध्वी अहिल्या ने भी साथ रहकर वह सब कुछ किया। उस समय शिष्य प्रशिष्य उन दोनों की सेवा करते थे। पत्नी सहित गौतम ऋषि द्वारा इस प्रकार आराधना करने पर संतुष्ट हुए भगवान शिव अपने प्रमथगणों के साथ वहां प्रकट हो गए। प्रसन्न हुए कृपा निधान भगवान शंकर ने कहा, महामुने, मैं तुम्हारी उत्तम भक्ति से बहुत प्रसन्न हूँ। तुम कोई वर मांगो। उस समय महादेव शंभु के सुंदर रूप को देखकर आनंदित हुए गौतम ने भक्तिभाव से शंकर को प्रणाम करके उनकी स्तुति की। लंबी स्तुति और प्रणाम करके दोनों हाथ जोड़कर वह उनके सामने खड़े हो गए और बोले, देव, मुझे निष्पाप कर दीजिए। भगवान शिव ने कहा, मुने, तुम धन्य हो, कृतकृत्य हो और सदा ही निष्पाप हो। इन दुष्टों ने तुम्हारे साथ छल किया है।
जगत के लोग तुम्हारे दर्शन से पाप रहित हो जाते हैं, फिर सदा मेरी भक्ति में तत्पर रहने वाले तुम क्या पापी हो? मुने, जिन दुरात्माओं ने तुम पर अत्याचार किया है वे ही पापी, दुराचारी और हत्यारे हैं। उनके दर्शन से दूसरे लोग पापिष्ठ हो जाएंगे। वे सब के सब कृतघ्न हैं, उनका कभी उद्धार नहीं हो सकता। महादेव जी की ये बात सुनकर महर्षि गौतम मन ही मन बड़े विस्मित हुए। गौतम ने भक्ति पूर्वक शिव को प्रणाम करके हाथ जोड़कर कहा, महेश्वर, उन ऋषियों ने तो मेरा बहुत बड़ा उपकार किया है। यदि उन्होंने ये बर्ताव न किया होता तो मुझे आपके दर्शन प्राप्त कैसे होते। धन्य हैं वे महर्षि जिन्होंने मेरे लिए परम कल्याणकारी कार्य किया है। उनके इस दुराचार से ही मेरा महान स्वार्थ सिद्ध हुआ है। गौतम जी की ये बात सुनकर महेश्वर बड़े प्रसन्न हुए। उन्होंने गौतम को कृपा दृष्टि से देखकर कहा, विप्रवर, तुम धन्य हो, सभी ऋषियों में श्रेष्ठतर हो। मैं तुम पर बहुत प्रसन्न हुआ हूँ। ऐसा जानकर तुम मुझसे उत्तम वर मांगो। देवेश, यदि आप प्रसन्न हैं तो मुझे गंगा प्रदान कीजिए और ऐसा करके लोक का महान उपकार कीजिए। आपको मेरा नमस्कार है, नमस्कार है। यूं कहकर गौतम ने देवेश्वर भगवान शिव के दोनों चरणारविंद पकड़ लिए और लोकहित की कामना से उन्हें नमस्कार किया। तब शंकर देव ने पृथ्वी और स्वर्ग के सारभूत जल को निकालकर, जिसे उन्होंने पहले से ही रख छोड़ा था, और विवाह में ब्रह्मा जी के दिए हुए जल में से जो कुछ शेष रह गया था वह सब भक्त वत्सल शंभु ने उन गौतम मुनि को दे दिया। उस समय गंगा जी का जल परम सुंदर स्त्री का रूप धारण करके वहां खड़ा हुआ। तब मुनिवर गौतम ने गंगा जी की स्तुति करके उन्हें नमस्कार किया। गौतम बोले, गंगे, तुम धन्य हो, कृतकृत्य हो, तुमने संपूर्ण भुवन को पवित्र किया है। इसलिए निश्चित रूप से नरक में गिरते हुए मुझ गौतम को पवित्र करो। तदंतर शिवजी ने गंगा से कहा, देवी, तुम मुनि को पवित्र करो और तुरंत वापस न जाकर वैवस्वत मनु के अट्ठाईसवें कलयुग तक यहीं रहो। गंगा ने कहा, महेश्वर, यदि मेरा महात्म्य सब नदियों से अधिक हो और अंबिका तथा गणों के साथ आप भी यहाँ रहें, तभी मैं इस धरातल पर रहूंगी। गंगा जी की ये बात सुनकर भगवान शिव बोले, गंगे, तुम धन्य हो। मेरी बात सुनो, मैं तुमसे अलग नहीं हूँ, फिर भी मैं तुम्हारे कथनानुसार यहाँ स्थित रहूंगा। तुम भी स्थित हो।
अपने स्वामी परमेश्वर शिव की ये बात सुनकर गंगा ने मन ही मन प्रसन्न होकर उनकी भूरी भूरी प्रशंसा की। इसी समय देवता, प्राचीन ऋषि, अनेक उत्तम तीर्थ और नाना प्रकार के क्षेत्र वहां आ पहुंचे। उन सबने बड़े आदर से जय जयकार करते हुए गौतम ऋषि, गंगा तथा गिरिशाई शिव का पूजन किया। इसके बाद उन सब देवताओं ने मस्तक झुकाकर हाथ जोड़कर उन सबकी प्रसन्नता पूर्वक स्तुति की। उस समय प्रसन्न हुई गंगा और गिरीश ने उनसे कहा, श्रेष्ठ देवताओं, वर मांगो। तुम्हारा प्रिय करने की इच्छा से हम तुम्हें तुम्हारी इच्छा अनुसार वर देंगे। देवता बोले, देवेश्वर, यदि आप संतुष्ट हैं और सरिताओं में श्रेष्ठ गंगे, यदि आप भी प्रसन्न हैं तो हमारा तथा मनुष्यों का प्रिय करने के लिए आप लोग कृपा पूर्वक यहाँ निवास करें। गंगा बोली, देवताओं, फिर तो सबका प्रिय करने के लिए आप लोग स्वयं ही यहाँ क्यों नहीं रहते? मैं तो गौतम जी के पाप का प्रक्षालन करने के लिए आई हूँ, उसी तरह लौट जाऊंगी। आपके समाज में यहाँ मेरी कोई विशेषता समझी जाती है, इस बात का पता कैसे लगे? यदि आप यहाँ मेरी विशेषता सिद्ध कर सकें तो मैं अवश्य यहाँ रहूंगी, इसमें संशय नहीं है। सब देवताओं ने कहा, सरिताओं में श्रेष्ठ गंगे, सबके परम सुहृद बृहस्पति जी जब जब सिंह राशि पर स्थित होंगे तब तब हम सब लोग यहाँ आया करेंगे, इसमें संशय नहीं है। ग्यारह वर्षों तक लोगों का जो पातक यहाँ प्रक्षालित होगा, उससे मलिन हो जाने पर हम उसी पाप राशि को धोने के लिए आदरपूर्वक तुम्हारे पास आएंगे। हमने ये सर्वथा सच्ची बात कही है। सरिद्वरे महादेवी, इसलिए तुमको और भगवान शंकर को समस्त लोकों पर अनुग्रह तथा हमारा प्रिय करने के लिए यहाँ नित्य निवास करना चाहिए। जब तक गुरु बृहस्पति सिंह राशि पर रहेंगे तभी तक हम यहाँ निवास करेंगे। उस समय तुम्हारे जल में त्रिकाल स्नान और भगवान शंकर का दर्शन करके हम शुद्ध होंगे। फिर तुम्हारी आज्ञा लेकर अपने स्थान को लौटेंगे। इस प्रकार उन देवताओं तथा महर्षि गौतम के प्रार्थना करने पर भगवान शंकर और सरिताओं में श्रेष्ठ गंगा दोनों वहां स्थित हो गए। वहां की गंगा गौतमी और गोदावरी नाम से विख्यात हुई और भगवान शिव का ज्योतिर्मय लिंग त्र्यंबक कहलाया। ये ज्योतिर्लिंग महान पातकों का नाश करने वाला है।
उसी दिन से लेकर जब जब बृहस्पति सिंह राशि में स्थित होते हैं, तब तब सब तीर्थ क्षेत्र, देवता, पुष्कर आदि सरोवर, गंगा आदि नदियां तथा श्री विष्णु आदि देवगण अवश्य ही गौतमी के तट पर पधारते और वास करते हैं। जब तक वे सब गौतमी के किनारे रहते हैं, तब तक अपने स्थान पर उनका कोई फल नहीं होता। जब वे अपने प्रदेश में लौट आते हैं, तभी वहां इनकी सेवा का फल मिलता है। ये त्र्यंबक नाम से प्रसिद्ध ज्योतिर्लिंग गौतमी के तट पर स्थित है और बड़े बड़े पातकों का नाश करने वाला है। जो भक्ति भाव से इस त्र्यंबक लिंग का दर्शन, पूजन, स्तवन एवं वंदन करता है, वह समस्त पापों से मुक्त हो जाता है। महर्षि गौतम के द्वारा पूजित त्र्यंबक नामक ज्योतिर्लिंग इस लोक में समस्त अभीष्टों को देने वाला तथा परलोक में उत्तम मोक्ष प्रदान करने वाला है। त्र्यंबक शहर पवित्र गोदावरी नदी का स्रोत भी है, जिसे भारत की सबसे पवित्र नदियों में से एक माना जाता है। माना जाता है कि ये नदी गंगा नदी का रूप है और गोदावरी में डुबकी लगाना हिंदुओं के लिए अत्यधिक शुभ माना जाता है। हिंदू पौराणिक कथाओं के अनुसार ये माना जाता है कि भगवान शिव ने मानव जाति के पापों को नष्ट करने के लिए स्वयं को त्र्यंबकेश्वर ज्योतिर्लिंग के रूप में प्रकट किया था। इस प्रकार त्र्यंबक ज्योतिर्लिंग भी संपूर्ण मनोरथों को प्रदान करने वाला है। त्र्यंबकेश्वर दुनिया के सबसे बड़े धार्मिक आयोजनों में से एक कुंभ मेले के लिए भी प्रसिद्ध है। कुंभ मेला हर बारह साल में होता है और इस शुभ अवसर पर लाखों तीर्थ यात्री गोदावरी नदी में पवित्र स्नान करने के लिए इकट्ठा होते हैं। त्र्यंबकेश्वर को भीमाशंकर, घृष्णेश्वर, औंधा नागनाथ और परली वैजनाथ के साथ महाराष्ट्र के पांच ज्योतिर्लिंगों में से एक माना जाता है। मंदिर में मनाए जाने वाले मुख्य त्योहारों में महाशिवरात्रि, श्रावण शिवरात्रि और कार्तिक पूर्णिमा शामिल हैं। ओम नमः शिवाय। श्री वैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग का समस्त ज्योतिर्लिंगों की गणना में नौवां स्थान बताया गया है। भगवान श्री वैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग का मंदिर जिस स्थान पर अवस्थित है, उसे वैद्यनाथ धाम कहा जाता है। यह स्थान झारखंड प्रांत, पूर्व में बिहार प्रांत के संथाल परगना के दुमका नामक जनपद में पड़ता है। शास्त्र और लोक दोनों में उसकी बड़ी प्रसिद्धि है।
इसकी स्थापना के विषय में यह कथा कही जाती है कि एक बार राक्षस राज रावण ने हिमालय पर जाकर भगवान शिव का दर्शन प्राप्त करने के लिए बड़ी घोर तपस्या की। राक्षस राज रावण अभिमानी तो था ही, वह अपने अहंकार को भी शीघ्र प्रकट करने वाला था। बहुत दिनों तक आराधना करने पर भी जब भगवान शिव उस पर प्रसन्न नहीं हुए, तब वह फिर से दूसरी विधि से तप साधना करने लगा। तप के लिए उसने कठोर संयम नियम को धारण किया। वह गर्मी के दिनों में पांच अग्नियों के बीच में बैठकर पंचाग्नि सेवन करता था, तो वर्षा काल में खुले मैदान में चबूतरे पर सोता था और शीतकाल यानी सर्दियों के दिनों में आकंठ यानी गले के बराबर जल के भीतर खड़े होकर साधना करता था। इन तीन विधियों के द्वारा रावण की तपस्या चल रही थी। इतने कठोर तप करने पर भी भगवान महेश्वर उस पर प्रसन्न नहीं हुए। ऐसा कहा जाता है कि दुष्ट आत्माओं द्वारा भगवान को रिझाना बड़ा कठिन होता है। कठिन तपस्या से जब रावण को सिद्धि नहीं प्राप्त हुई, तब उसने सिद्धिस्थल हिमालय पर्वत से दक्षिण की ओर सघन वृक्षों से भरे जंगल में पृथ्वी को खोदकर एक गड्ढा तैयार किया। उसने भगवान शिव को भी वहीं अपने पास ही स्थापित किया। रावण ने गड्ढे में अग्नि की स्थापना करके हवन प्रारंभ कर दिया। उसने एक एक करके अपने सिर काटकर शिवलिंग पर चढ़ाने शुरू कर दिए। वह शास्त्र विधि से भगवान की पूजा करता और उस पूजन के बाद अपना एक मस्तक काटता तथा भगवान को समर्पित कर देता था। इस प्रकार बारी बारी उसने अपने नौ मस्तक काट डाले। जब वह अपना अंतिम दसवां मस्तक काटना ही चाहता था, तब तक भक्त वत्सल भगवान महेश्वर उस पर संतुष्ट और प्रसन्न हो गए। भगवान शिव अति प्रसन्न और संतुष्ट होकर उसके समक्ष प्रकट हो गए। उन्होंने साक्षात प्रकट होकर शीश काटने को तैयार रावण का हाथ पकड़कर उन्होंने उसे ऐसा करने से रोक दिया। भगवान शिव ने उसके नौ सिर भी पहले की तरह जोड़ दिए और राक्षस राज रावण को उसकी इच्छा के अनुसार अनुपम बल और पराक्रम प्रदान किया। भगवान शिव ने अत्यंत प्रसन्न होकर उससे वर मांगने को कहा। भगवान शिव का कृपा प्रसाद ग्रहण करने के बाद राक्षस राज रावण ने नतमस्तक होकर विनम्र भाव से हाथ जोड़कर कहा, देवेश्वर, मैं आपकी शरण में आया हूँ। यदि आप मुझ पर प्रसन्न होकर मुझे वरदान देना चाहते हैं तो मेरी इच्छा है कि मैं आपको अपनी राजधानी लंका लेकर चलूं।
आप मुझ पर प्रसन्न होइए और मेरा मनोरथ सिद्ध कीजिए। इस प्रकार रावण ने वर के रूप में भगवान शिव से उस शिवलिंग को अपनी राजधानी लंका में ले जाने की अनुमति मांगी। रावण के इस कथन को सुनकर भगवान शंकर असमंजस की स्थिति में पड़ गए। भगवान शिव ने उसे यह वरदान तो दे दिया, लेकिन उसके साथ एक शर्त भी लगा दी। उन्होंने कहा, राक्षस राज, तुम शिवलिंग को ले जा सकते हो, किंतु यह ध्यान रखना, यदि तुम रास्ते में इसे कहीं पर रख दोगे तो यह उसी स्थान पर अचल हो जाएगा, फिर तुम इसे उठा नहीं सकोगे। अब तुम्हारी जैसी इच्छा हो वैसा करो। भगवान शिव द्वारा ऐसा कहने पर राक्षस राज रावण इस बात को स्वीकार करके उस शिवलिंग को उठाकर अपनी राजधानी लंका के लिए चल पड़ा। भगवान शंकर की माया शक्ति के प्रभाव से चलते चलते एक जगह मार्ग में उसे लघु शंका यानी पेशाब करने की आवश्यकता महसूस हुई। सामर्थ्यशाली रावण मूत्र के वेग को रोकने में असमर्थ रहा और वह उस शिवलिंग को एक अहीर के हाथ में थमाकर लघुशंका की निवृत्ति के लिए चल पड़ा। एक मुहूर्त बीतने के बाद उस अहीर को शिवलिंग का भार बहुत अधिक लगने लगा और वह उसे संभाल न सका। विवश होकर उस अहीर ने शिवलिंग को वहीं भूमि पर रख दिया। भूमि पर रखते ही वह मणिमय शिवलिंग लोक कल्याण की भावना से वहीं भूमि में स्थिर हो गया। रावण जब लौटकर आया तब बहुत प्रयत्न करने के बाद भी उस शिवलिंग को किसी भी प्रकार से उठा न सका। अंत में थककर उस पवित्र शिवलिंग पर अपने अंगूठे का निशान बनाकर उसे वहीं छोड़कर रावण लंका को लौट गया। उसने राजधानी लंका में पहुंचकर शिवलिंग की सारी घटना अपनी पत्नी मंदोदरी को बताई। इस सारी घटना की जानकारी देवताओं को भी मिली। देवपुर के इंद्र आदि देवताओं और ऋषियों ने शिवलिंग संबंधी समाचार को सुनकर आपस में परामर्श किया और वहां पहुंच गए। भगवान शिव में अटूट भक्ति होने के कारण ब्रह्मा, विष्णु आदि देवताओं ने वहां आकर उस शिवलिंग का पूजन किया। सभी ने भगवान शंकर का प्रत्यक्ष दर्शन किया। तत्पश्चात इस प्रकार वहां उसकी प्रतिष्ठा कर वे लोग अपने अपने धाम को लौट गए। इस प्रकार रावण की तपस्या के फलस्वरूप श्री वैद्यनाथेश्वर ज्योतिर्लिंग का प्रादुर्भाव हुआ। यही ज्योतिर्लिंग श्री वैद्यनाथ के नाम से जाना जाता है। यह श्री वैद्यनाथ ज्योतिर्लिंग अनंत फलों को देने वाला है।
यह ग्यारह अंगुल ऊंचा है। इसके ऊपर अंगूठे के आकार का गड्ढा है। कहा जाता है कि यह वही निशान है जिसे रावण ने अपने अंगूठे से बनाया था। यहाँ दूर दूर से तीर्थों का जल लाकर चढ़ाने का विधान है। रोग मुक्ति के लिए भी इस ज्योतिर्लिंग की महिमा बहुत प्रसिद्ध है। पुराणों में बताया गया है कि जो मनुष्य इस ज्योतिर्लिंग का दर्शन करता है उसे अपने समस्त पापों से छुटकारा मिल जाता है। उस पर भगवान शिव की कृपा सदा बनी रहती है। दैहिक, दैविक, भौतिक कष्ट उसके पास भूलकर भी नहीं आते। भगवान शंकर की कृपा से वह सारी बाधाओं, समस्त रोगों, शोकों से छुटकारा पा जाता है। उसे परम शांतिदायक शिवधाम की प्राप्ति होती है। सावन के महीने में यहाँ लाखों श्रद्धालु कांवड़ यात्रा करने आते हैं और भगवान वैद्यनाथ जी को जल अर्पित करते हैं। सिद्ध पीठ होने की वजह से यहाँ भक्तों की मुरादें जल्दी पूरी होती हैं, इसलिए इस ज्योतिर्लिंग को कामना लिंग भी कहते हैं। इस प्रसिद्ध वैद्यनाथ धाम के परिसर के सभी मंदिरों, शिव पार्वती मंदिर, लक्ष्मी नारायण मंदिर के शिखरों पर त्रिशूल की जगह पंचशूल लगा हुआ है, जिसे एक अजय शक्ति माना जाता है, जो कि एक सुरक्षा कवच की तरह है। इस प्रकार का पंचशूल रावण ने अपनी लंका की सुरक्षा के लिए चारों ओर लगवाया था। इस विद्या का ज्ञान रावण को राक्षसों के गुरु शुक्राचार्य से हुआ था। यह इतना शक्तिशाली था कि भगवान राम भी इसे भेद नहीं पा रहे थे, तो विभीषण ने इस रहस्य को उजागर किया था। यह पंचशूल प्रतिवर्ष शिवरात्रि के दो दिन पहले उतारकर इसकी विशेष पूजा की जाती है। इस दौरान लाखों श्रद्धालुओं का तांता लगा रहता है। इस पंचशूल को स्पर्श करके श्रद्धालु आशीर्वाद प्राप्त करते हैं। पूजा के उपरांत इन सभी को शिखरों पर फिर से लगा दिया जाता है। इस पूजा में शिव एवं पार्वती के मंदिरों के गठबंधन को हटाकर नया गठबंधन भी किया जाता है। ओम नमः शिवाय। दसवां ज्योतिर्लिंग है श्री नागेश्वर ज्योतिर्लिंग। नागेश्वर ज्योतिर्लिंग गुजरात प्रांत में द्वारकापुरी से लगभग सत्रह मील की दूरी पर स्थित है। शास्त्रों के अनुसार भगवान शिव को नागों के देवता के रूप में भी जाना जाता है।
शास्त्रों में इस पवित्र ज्योतिर्लिंग के दर्शन की बड़ी महिमा बताई गई है। नागेश्वर मंदिर एक प्रसिद्ध मंदिर है जो भगवान शिव को समर्पित है। इस ज्योतिर्लिंग के संबंध में पौराणिक कथा के अनुसार सुप्रिय नामक एक बड़ा धर्मात्मा और सदाचारी वैश्य था। वह भगवान शिव का भक्त था। वह निरंतर उनकी आराधना, पूजन और ध्यान में तल्लीन रहता था। अपने सारे कार्य वह भगवान शिव को अर्पित करके करता था। मन, वचन, कर्म से वह पूर्णतः शिवार्चन में ही तल्लीन रहता था। उसी काल में दारुका नाम की एक प्रसिद्ध राक्षसी थी। राक्षसी दारुका ने मां पार्वती की कठिन तपस्या करके उन्हें प्रसन्न करके वरदान प्राप्त किया। वरदान मांगते हुए दारुका ने कहा कि हम पश्चिम समुद्र के किनारे सभी प्रकार की संपदाओं से भरपूर दारुका वन नहीं जा सकते हैं। वहां पर कई प्रकार की दैवीय औषधियां हैं। सत्कर्मों के लिए हम राक्षसों को उस वन में जाने का वरदान दें। ऐसे में मां पार्वती ने उन्हें वरदान दे दिया। लेकिन जैसे ही उन्हें वरदान मिला वैसे ही उन्होंने वन में उत्पात मचाना शुरू कर दिया और वन को देवों से छीन लिया। माता पार्वती जी से वरदान प्राप्त करके वह राक्षसी अहंकार में चूर रहती थी। उसका पति दारुक महान बलशाली राक्षस था। वह प्रसिद्ध धर्मनाशक राक्षस था। उसने बहुत से राक्षसों को अपने साथ लेकर समाज में आतंक फैलाया हुआ था। वह यज्ञ आदि शुभ कर्मों को नष्ट करता हुआ संत महात्माओं का संहार करता था। दारुका जहां भी जाती थी, वृक्षों तथा विविध उपकरणों से सुसज्जित वह वन भूमि अपने विलास के लिए साथ ले जाती थी। महादेवी पार्वती ने उस वन की देखभाल का दायित्व दारुका को ही सौंपा था, जो उनके वरदान के प्रभाव से उसके ही पास रहता था। महान बलशाली राक्षस दारुक से पीड़ित आम जनता ने महर्षि और्व के पास जाकर अपना कष्ट सुनाया। शरणागतों की रक्षा का धर्म पालन करते हुए महर्षि और्व ने राक्षसों को शाप दे दिया। उन्होंने कहा कि जो राक्षस इस पृथ्वी पर प्राणियों की हिंसा और यज्ञों का विनाश करेगा, उसी समय वह अपने प्राणों से हाथ धो बैठेगा। महर्षि और्व द्वारा दिए गए शाप की सूचना जब देवताओं को मालूम हुई, तब उन्होंने दुराचारी राक्षसों पर चढ़ाई कर दी। राक्षसों पर भारी संकट आ पड़ा।
यदि वे युद्ध में देवताओं को मारते हैं तो शाप के कारण स्वयं मर जाएंगे और यदि उन्हें नहीं मारते हैं तो पराजित होकर स्वयं भूखों मर जाएंगे। उस समय दारुका ने राक्षसों को सहारा दिया और मां भवानी के वरदान का प्रयोग करते हुए वह संपूर्ण वन को लेकर समुद्र में जा बसी। इस प्रकार राक्षसों ने धरती को छोड़ दिया और निर्भयता पूर्वक समुद्र में निवास करते हुए वहां भी प्राणियों को सताने लगे। सुप्रिय एक शिव भक्त वैश्य था। राक्षस दारुका को भगवान शिव की यह पूजा किसी प्रकार भी अच्छी नहीं लगती थी। वह निरंतर इस बात का प्रयत्न किया करता था कि उस सुप्रिय की पूजा अर्चना में विघ्न पहुंचे। एक बार जब सुप्रिय नौका पर सवार होकर समुद्र में जल मार्ग से कहीं जा रहा था, उस समय दुष्ट राक्षस दारुक ने यह उपयुक्त अवसर देखकर नौका पर आक्रमण कर दिया। उस राक्षस दारुक ने नौका में सवार सुप्रिय सहित सभी यात्रियों का अपहरण कर लिया और अपनी राजधानी में ले जाकर कैद कर लिया। चूंकि सुप्रिय शिवजी का अनन्य भक्त था, इसलिए वह कारागार में भी अपने नित्य नियम के अनुसार भगवान शिव की पूजा आराधना करने लगा। कारागार में भी उनकी आराधना बंद नहीं हुई और उन्होंने अपने अन्य साथियों को भी शिवजी की आराधना के प्रति जागरूक कर दिया। वे सभी शिव भक्त बन गए। कारागार में शिव भक्ति का ही बोलबाला हो गया। दारुक ने जब अपने सेवकों से वैश्य सुप्रिय के विषय में यह समाचार सुना, तब वह अत्यंत क्रुद्ध होकर उस कारागार में आ पहुंचा। भक्त सुप्रिय उस समय भगवान शिव के चरणों में ध्यान लगाए हुए दोनों आंखें बंद किए बैठा था। उस राक्षस ने उसकी यह मुद्रा देखकर अत्यंत भीषण स्वर में उसे डांटते हुए कहा, अरे दुष्ट वैश्य, तू आंखें बंद कर इस समय यहाँ कौन से उपद्रव और षड्यंत्र करने की बातें सोच रहा है। वह जोर जोर से चिल्लाता हुआ धमका रहा था। इसका उस पर कुछ भी प्रभाव न पड़ा। धर्मात्मा शिव भक्त सुप्रिय की समाधि भंग नहीं हुई। अब तो वह दारुक राक्षस क्रोध से एकदम पागल हो उठा। उसने तत्काल अपने अनुचरों को सुप्रिय तथा अन्य सभी बंदियों को मार डालने का आदेश दे दिया। सुप्रिय उसके इस आदेश से जरा भी विचलित और भयभीत नहीं हुआ। वह एकाग्र मन से अपनी और अन्य बंदियों की मुक्ति के लिए भगवान शिव से प्रार्थना करने लगा। उसे यह पूर्ण विश्वास था कि मेरे आराध्य भगवान शिवजी इस विपत्ति से मुझे अवश्य ही छुटकारा दिलाएंगे। इस प्रकार सुप्रिय वैश्य की प्रार्थना को सुनकर भगवान शंकर जी उस कारागार में एक बिल से प्रकट हो गए।
उनके साथ ही चार दरवाजों का एक सुंदर मंदिर प्रकट हुआ। उस मंदिर के मध्य भाग में यानी गर्भगृह में एक दिव्य ज्योतिर्लिंग प्रकाशित हो रहा था तथा शिव परिवार के सभी सदस्य भी उसके साथ विद्यमान थे। वैश्य सुप्रिय ने शिव परिवार सहित उस ज्योतिर्लिंग का दर्शन और पूजन किया। सुप्रिय के पूजन से प्रसन्न भगवान शिव ने स्वयं पाशुपतास्त्र लेकर प्रमुख राक्षसों को व उनके अनुचरों को तथा उनके सारे अस्त्र शस्त्र और संसाधनों को नष्ट कर दिया। लीला करने के लिए स्वयं शरीर धारण करने वाले भगवान शिव ने अपने भक्त सुप्रिय आदि की रक्षा करने के बाद उस वन को भी यह वर दिया कि आज से इस वन में ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य तथा शूद्र इन चारों वर्णों के धर्मों का पालन किया जाएगा। इस वन में शिव धर्म के प्रचारक श्रेष्ठ ऋषि मुनि निवास करेंगे और यहाँ तामसिक दुष्ट राक्षसों के लिए कोई स्थान न होगा। राक्षसों पर आए इसी भारी संकट को देखकर राक्षसी दारुका ने दीन भाव से देवी पार्वती की स्तुति की। उसकी प्रार्थना से प्रसन्न माता पार्वती ने पूछा, बताओ मैं तेरा कौन सा प्रिय कार्य करूं? दारुका ने कहा, मां आप मेरे कुल की रक्षा करें। देवी पार्वती ने उसके कुल की रक्षा का आश्वासन देते हुए भगवान शिव से कहा, नाथ आपकी कही हुई बात इस युग के अंत में सत्य होगी, तब तक यह तामसिक सृष्टि भी चलती रहे, ऐसा मेरा विचार है। माता पार्वती भगवान शिव से आग्रह करती हुई बोली कि मैं भी आपके आश्रय में रहने वाली हूँ, आपकी ही हूँ, इसलिए मेरे द्वारा दिए गए वचन को भी आप प्रमाणित करें। यह राक्षसी दारुका राक्षसियों में बलिष्ठ मेरी ही शक्ति तथा देवी है, इसलिए यह राक्षसों के राज्य का शासन करेगी। ये राक्षसों की पत्नियां अपने राक्षस पुत्रों को पैदा करेंगी जो मिलजुल कर इस वन में निवास करेंगे, ऐसा मेरा विचार है। माता पार्वती के उक्त प्रकार के आग्रह को सुनकर भगवान शिव ने उनसे कहा, प्रिय तुम मेरी भी बात सुनो। मैं भक्तों का पालन तथा उनकी सुरक्षा के लिए प्रसन्नता पूर्वक इस वन में निवास करूंगा। जो मनुष्य वर्णाश्रम धर्म का पालन करते हुए श्रद्धा भक्ति पूर्वक मेरा दर्शन करेगा वह चक्रवर्ती राजा बनेगा। कलयुग के अंत में तथा सतयुग के प्रारंभ में महासेन का पुत्र वीरसेन राजाओं का महाराज होगा।
वह मेरा परम भक्त तथा बड़ा पराक्रमी होगा। जब वह इस वन में आकर मेरा दर्शन करेगा, उसके बाद वह चक्रवर्ती सम्राट हो जाएगा। तत्पश्चात बड़ी बड़ी लीलाएं करने वाले शिव दंपत्ति ने आपस में हास्य विलास की बातें की और वहीं पर स्थित हो गए। इस प्रकार शिव भक्तों के प्रिय ज्योतिर्लिंग स्वरूप भगवान शिव नागेश्वर कहलाए और पार्वती देवी भी नागेश्वरी के नाम से विख्यात हुई। इस प्रकार भगवान शिव ज्योतिर्लिंग के रूप में प्रकट हुए हैं, जो तीनों लोकों की कामनाओं को पूर्ण करने वाले हैं। भगवान शिव के आदेशानुसार ही इस ज्योतिर्लिंग का नाम नागेश्वर ज्योतिर्लिंग पड़ा। नागेश्वर ज्योतिर्लिंग के दर्शन करने के बाद जो मनुष्य उसकी उत्पत्ति और महात्म्य संबंधी कथा को सुनता है, वह समस्त पापों से मुक्त हो जाता है तथा संपूर्ण भौतिक और आध्यात्मिक सुखों को प्राप्त करता है। वह अंत में भगवान शिव के परम पवित्र दिव्य धाम को प्राप्त होगा। ओम नमः शिवाय। रामेश्वरम ज्योतिर्लिंग ग्यारहवां ज्योतिर्लिंग है जो रामेश्वरम में स्थित है। इस ज्योतिर्लिंग को रामलिंगेश्वरम ज्योतिर्लिंग भी कहा जाता है, जो अपने शिल्प कलाकृतियों के लिए दुनिया भर में प्रसिद्ध है। शिव पुराण के कोटि रुद्र संहिता के अनुसार इस ज्योतिर्लिंग की स्थापना भगवान श्री राम ने पूजन के लिए की थी। कहा जाता है कि जब रावण ने सीता जी का हरण किया और उन्हें अपने साथ लंका ले गया, उस समय सीता जी की तलाश में प्रभु श्री राम बन बन भटक रहे थे। तब उन्हें जंगल में घायल अवस्था में गिद्ध जटायु मिले। जब भगवान श्री राम ने जटायु से सीता माता के बारे में पूछा तो जटायु ने बताया कि रावण नाम के राक्षस ने सीता माता को हर लिया है और उन्हें दक्षिण की ओर लंका नगरी में ले गया है। गिद्धराज जटायु का यह संदेश पाकर प्रभु श्री राम अपने सेनापति हनुमान, अपने छोटे भाई लक्ष्मण और अपनी पूरी वानर सेना के साथ सीता माता की खोज के लिए दक्षिण की ओर निकल गए। जब वह भारत के दक्षिणी छोर पर पहुंचे तो उन्होंने रामेश्वरम के तट पर देखा कि भारत और लंका के बीच एक अथाह समुद्र है, जिसे लांघकर उस पार जाना अत्यंत कठिन है। भगवान श्री राम प्रत्येक दिन भगवान शिव की पूजा आराधना करते थे और उसके बाद ही वह और अन्य सभी जल ग्रहण करते थे।
लेकिन उस दिन वह भगवान शिव की आराधना करना भूल गए। अचानक से उन्हें प्यास लगी और वह पानी पीने के लिए समुद्र तट पर गए। तब वहीं अचानक उन्हें भगवान शिव की याद आई। तभी उन्होंने भगवान शिव की आराधना करने के लिए रामेश्वरम के इसी तट पर भगवान शिव के पार्थिव लिंग की स्थापना की और उनकी आराधना करने लगे। भगवान शिव राम जी की आराधना और तपस्या में उनकी निष्ठा को देखकर प्रसन्न हुए और प्रकट होकर कहा कि राम क्या वर चाहिए। प्रभु श्री राम ने भगवान शिव से कहा कि वह भविष्य में जो युद्ध लड़ने जा रहे हैं उसमें उनकी जीत सुनिश्चित हो तथा लोक कल्याण के लिए भगवान शिव राज्य के इसी तट पर विराजमान हो। तभी से सभी सत्य सनातन को मानने वाले यह मानते हैं कि रामेश्वरम ज्योतिर्लिंग में भगवान शिव वास करते हैं। यह ज्योतिर्लिंग रामेश्वरम के तट पर स्थित होने के कारण इसे रामेश्वरम ज्योतिर्लिंग या रामलिंगेश्वरम ज्योतिर्लिंग कहा गया। रामेश्वरम ज्योतिर्लिंग की स्थापना के संबंध में कुछ लोग एक दूसरा मत भी रखते हैं। इस ज्योतिर्लिंग के विषय में एक दूसरी कथा के अनुसार जब भगवान श्री राम रावण का वध करने के बाद सीता माता को अपने साथ लेकर लौट रहे थे, तब समुद्र पार करते करते माता सीता और प्रभु श्री राम दोनों थक गए थे। इसलिए थोड़े समय के लिए विश्राम करने के लिए उन्होंने अपना पहला पड़ाव समुद्र के उस पार गंधमादन पर्वत पर डाला था। उसी समय वहां के सभी ऋषि महर्षियों को यह पता चला कि प्रभु श्री राम गंधमादन पर्वत पर विश्राम कर रहे हैं, तो बहुत से ऋषि और मुनिगण भगवान श्री राम दर्शन के लिए उनके पास आए। उन सभी का आदर सत्कार करते हुए विचार विमर्श के दौरान भगवान राम ने उन ऋषि महर्षियों से कहा कि पुलस्त्य के वंशज रावण का वध करने के कारण मुझ पर ब्रह्म हत्या का पाप लग गया है। आप लोग मुझे इससे निवृत्ति का कोई उपाय बताइए। यह बात सुनकर वहां उपस्थित सारे ऋषियों मुनियों ने एक स्वर से कहा कि आप यहाँ शिवलिंग की स्थापना कीजिए, इससे आप ब्रह्म हत्या के पाप से छुटकारा पा जाएंगे। भगवान श्री राम ने उनकी यह बात स्वीकार कर हनुमान जी को कैलाश पर्वत जाकर वहां से शिवलिंग लाने का आदेश दिया। हनुमान जी तत्काल ही वहां जा पहुंचे, किंतु उन्हें उस समय वहां भगवान शिव के दर्शन नहीं हुए। इसलिए वह उनका दर्शन प्राप्त करने के लिए वहीं बैठकर तपस्या करने लगे। कुछ काल पश्चात शिव जी के दर्शन प्राप्त कर हनुमान जी शिवलिंग लेकर लौटे, किंतु तब तक शुभ मुहूर्त बीत जाने की आशंका से यहाँ सीता जी द्वारा लिंग की स्थापना का कार्य कराया जा चुका था।
हनुमान जी को यह सब देखकर बहुत दुख हुआ। उन्होंने अपनी व्यथा भगवान श्री राम से कह सुनाई। भगवान ने पहले ही लिंग स्थापित किए जाने का कारण हनुमान जी को बताते हुए कहा कि यदि तुम चाहो तो इस लिंग को यहाँ से उखाड़कर हटा दो। हनुमान जी अत्यंत प्रसन्न होकर उस लिंग को उखाड़ने लगे, किंतु बहुत प्रयत्न करने पर भी वह टस से मस नहीं हुआ। अंत में उन्होंने उस शिवलिंग को अपनी पूंछ में लपेटकर उखाड़ने का प्रयत्न किया, फिर भी वह ज्यों का त्यों अडिग बना रहा। उल्टे हनुमान जी ही धक्का खाकर एक कोस दूर मूर्छित होकर जा गिरे। उनके शरीर से रक्त बहने लगा। यह देखकर सभी लोग अत्यंत व्याकुल हो उठे। माता सीता जी पुत्र से भी प्यारे अपने हनुमान के शरीर पर हाथ फेरती हुई विलाप करने लगी। मूर्छा दूर होने पर हनुमान जी ने भगवान श्री राम को परम ब्रह्म के रूप में सामने देखा। भगवान ने उन्हें शंकर जी की महिमा बताकर उनका प्रबोध किया। हनुमान जी द्वारा लाए गए लिंग की स्थापना भी वहीं पास में करा दी। इस स्थान पर दो शिवलिंग स्थापित है, जिनमें एक तो माता सीता द्वारा रेत बालू से निर्मित है और दूसरा हनुमान जी द्वारा कैलाश से लाया हुआ शिवलिंग है। प्रत्येक वर्ष लाखों श्रद्धालु यहाँ पर दूर दूर से इनकी पूजा आराधना करने के लिए आते हैं। ओम नमः शिवाय। द्वादश ज्योतिर्लिंगों में द्वादशवें ज्योतिर्लिंग का नाम घुष्मेश्वर है। इन्हें घृष्णेश्वर और घुसरिणेश्वर के नाम से भी जाना जाता है। शिव पुराण के अनुसार भगवान शिव अपने भक्तों के कल्याण के लिए पूरी धरती पर जगह जगह भ्रमण करते रहे हैं। अपने भक्तों की उपासना से अभिभोर होकर भगवान शिव ने उन्हें दर्शन दिए और अपने भक्तों के अनुरोध पर अपने अंश रूपी शिवलिंग के रूप में वहां सदा के लिए विराजमान हो गए। शिवलिंग के रूप में भगवान शिव जिन जिन स्थानों पर विराजमान हुए, उन्हें आज प्रसिद्ध तीर्थ स्थलों के रूप में महत्व दिया जाता है। वैसे तो धरती पर असंख्य शिवलिंग स्थापित हैं, लेकिन इनमें बारह शिवलिंगों को ज्योतिर्लिंग का विशेष दर्जा प्राप्त है। श्री शिव महापुराण में घुष्मेश्वर ज्योतिर्लिंग की कथा इस प्रकार बताई गई है। दक्षिण दिशा में अद्भुत तथा नित्य परम शोभा संपन्न देवगिरी नामक पर्वत के निकट सुधर्मा नामक एक अत्यंत तेजस्वी तपोनिष्ठ ब्राह्मण रहता था।
सदा शिव धर्म के पालन में तत्पर रहने वाली उनकी पत्नी का नाम सुदेहा था। दोनों में परस्पर बहुत प्रेम था। वह कुशलता पूर्वक अपने घर के कार्यों को करती हुई पति की भी सब प्रकार से सेवा करती थी। किसी प्रकार का कोई कष्ट उन्हें नहीं था, लेकिन उन्हें कोई संतान नहीं थी। ज्योतिष गणना से पता चला कि सुदेहा के गर्भ से संतानोत्पत्ति हो ही नहीं सकती। सुदेहा संतान की बहुत ही इच्छुक थी। उस ब्राह्मण को कोई कष्ट न था, किंतु उनकी धर्म पत्नी सुदेहा बड़ी दुखी रहती थी। उसके पड़ोसी तथा अन्य लोग भी उसे संतान न होने का ताना मारा करते थे, जिसके कारण वह अपने पति से बार बार पुत्र प्राप्ति हेतु प्रार्थना करती थी। उसके पति उसे मिथ्या संसार के संबंध में ज्ञान का उपदेश दिया करते थे, फिर भी उसका मन नहीं मानता था। उस ब्राह्मण देव ने भी पुत्र प्राप्ति के लिए कुछ उपाय किए, किंतु असफल रहे। संतान सुख से वंचित रहने एवं पड़ोसियों के व्यंग्यबाण सुनने से व्यथित होकर पति का वश चलाने हेतु सुदेहा ने अपनी छोटी बहन घुष्मा का विवाह सुधर्मा के साथ करवाने की बात सोची और उसने सुधर्मा से अपनी छोटी बहन से दूसरा विवाह करने का आग्रह किया। पहले तो सुधर्मा को ये बात नहीं जंची। सुधर्मा ने अपनी पत्नी को बहुत समझाया कि तुम इस समय अपनी बहन से प्यार कर रही हो, इसलिए मेरा विवाह करा रही हो, किंतु जब उसे पुत्र उत्पन्न होगा तो तुम उससे ईर्ष्या करने लगोगी। सुदेहा ने संकल्प लिया कि वह कभी भी अपनी बहन से ईर्ष्या नहीं करेगी। अंत में उन्हें पत्नी की जिद के आगे झुकना ही पड़ा। वे उसका आग्रह टाल नहीं पाए। वे अपनी पत्नी की छोटी बहन घुष्मा को ब्याह कर घर ले आए। घुष्मा अत्यंत विनीत और सदाचारिणी स्त्री थी। विवाह के बाद घुष्मा एक दासी की तरह अपनी बड़ी बहन की सेवा करती थी तथा सुदेहा भी उससे बहुत प्यार करती थी। अपनी बहन की शिव भक्ति से प्रभावित होकर उसके आदेश के अनुसार घुष्मा भी शिव जी का एक सौ एक पार्थिव लिंग बनाकर पूजा करती थी। पूजा करने के बाद वह उन शिवलिंगों को समीप के तालाब में विसर्जित कर देती थी। भगवान शंकर की कृपा से थोड़े ही दिन बाद घुष्मा को एक सुंदर, भाग्यशाली तथा सद्गुण संपन्न पुत्र प्राप्त हुआ। बच्चे के जन्म से सुधर्मा, सुदेहा और घुष्मा के आनंद का पार न रहा। दिन बड़े आराम से बीत रहे थे।
बहन घुष्मा के पुत्र के बड़े होने के साथ साथ सुदेहा को ऐसा लगने लगा कि उसके पति सुधर्मा का उसके प्रति आकर्षण एवं प्रेम कम होता जा रहा है। इस कारण अब सुदेहा अपनी बहन घुष्मा से ईर्ष्या करने लगी। समय के साथ घुष्मा का वह पुत्र भी बड़ा हो रहा था। धीरे धीरे वह जवान हो गया, उसका विवाह भी हो गया और पुत्र वधू भी घर में आ गई। थोड़े ही दिनों बाद सुदेहा के मन में एक कुविचार ने जन्म ले लिया। वह सोचने लगी, मेरा तो इस घर में कुछ है नहीं, सब कुछ घुष्मा का है। मेरे पति पर भी उसने अधिकार जमा लिया है। ये सब देखकर सुदेहा और अधिक जलने लगी। उसकी बुद्धि भ्रष्ट हो गई, जिसके कारण उसने अनिष्ट करने की ठान ली। एक रात्रि में उसने सोते समय घुष्मा के पुत्र के शरीर को चाकू से टुकड़े टुकड़े कर दिया और उसके शव को समेटकर वहीं पास के तालाब में डाल दिया, जहां घुष्मा प्रतिदिन पार्थिव लिंग का विसर्जन करती थी। सुदेहा शव को तालाब में फेंक कर आ गई और आराम से घर में सो गई। सुबह होते ही जब घुष्मा की पुत्र वधू ने अपने पति यानी घुष्मा के पुत्र की शैया को रक्तरंजित पाया तो विलाप करती हुई अपनी दोनों सासों को सूचना दी। पूरे घर में कोहराम मच गया। सुदेहा, सुधर्मा व उसकी पुत्र वधू सिर पीटकर फूट फूट कर रोने लगे। विमाता सुदेहा जोर जोर से चीत्कार कर रोने लगी, जबकि घुष्मा जो शिव पूजा में लीन थी, निर्विकार भाव से अपने आराध्य को श्रद्धा सुमन समर्पण करती रही। सुदेहा, सुधर्मा व पुत्र वधू की मार्मिक चीत्कारें, विलाप एवं पुत्र की रक्तरंजित शया भी घुष्मा के भक्तिरत मन में विकार पैदा नहीं कर सकी। घुष्मा नित्य की भांति भगवान शिव की आराधना में तल्लीन रही, जैसे कुछ हुआ ही न हो। पूजा समाप्त करने के बाद वह पार्थिव शिवलिंगों को तालाब में छोड़ने के लिए चल पड़ी। घुष्मा ने सदैव की भांति पार्थिव शिवलिंगों का विसर्जन सरोवर में करके भगवान शंकर की स्तुति की तो उसे पीछे से मां मां की आवाज सुनाई दी, जो उसके प्रिय पुत्र की थी, जिसे मृत मानकर पूरा परिवार शोक कर रहा था। वह सदा की भांति आकर घुष्मा के चरणों पर गिर पड़ा, जैसे कहीं आसपास से ही घूमकर आ रहा हूं। विस्मित घुष्मा ने उसे शिव इच्छा, शिव लीला मानकर भोले शंकर का स्मरण किया। इसी समय भगवान शिव भी वहां प्रकट होकर बोले, हे घुष्मा, तेरी सौत सुदेहा दुष्टा है, उसने तेरे पुत्र को मारा है। मैं उसका अभी विनाश करता हूँ।
वह सुदेहा की घनौनी करतूत से अत्यंत क्रुद्ध हो उठे थे। अपने त्रिशूल द्वारा उसका गला काटने को उद्यत दिखलाई दे रहे थे। घुष्मा ने हाथ जोड़कर भगवान शिव से कहा, प्रभो, यदि आप मुझ पर प्रसन्न हैं तो मेरी उस अभागिन बहन को क्षमा कर दें। प्रभु, आप मेरी बहन को मत मारो, उसकी बुद्धि को निर्मल कर दो। निश्चित ही उसने अत्यंत जघन्य पाप किया है, किंतु आपकी दया से मुझे मेरा पुत्र वापस मिल गया। प्रभु, अब आप उसे क्षमा करें। घुष्मा की ये बात सुनकर भगवान शिव प्रसन्न हो गए और उन्होंने घुष्मा से वर मांगने के लिए कहा। घुष्मा ने हाथ जोड़कर भगवान शिव से कहा, प्रभो, यदि आप मुझ पर प्रसन्न हैं तो मेरी एक प्रार्थना है कि लोक कल्याण के लिए आप इस स्थान पर सर्वदा के लिए निवास करें। भगवान शिव ने उसकी ये दोनों बातें स्वीकार कर लीं। उन्होंने सुदेहा को माफ कर दिया और वह ज्योतिर्लिंग के रूप में प्रकट होकर वहीं निवास करने लगे। सती शिव भक्त घुष्मा के आराध्य होने के कारण वे यहाँ घुष्मेश्वर महादेव के नाम से विख्यात हुए। घुष्मेश्वर ज्योतिर्लिंग की महिमा पुराणों में बहुत विस्तार से वर्णित की गई है। इनका दर्शन लोक परलोक दोनों के लिए अमोघ फलदायी है। घुष्मेश्वर ज्योतिर्लिंग के इस चरित्र को जो सुनता, सुनाता अथवा पढ़ता है वह संसार में अनेक प्रकार के सुख भोग कर अंत में शिव पद को प्राप्त करता है। संपूर्ण पाप नष्ट हो जाते हैं तथा किसी भी प्रकार का रोग नहीं रहता। भगवान शिव के भक्तों के लिए ज्योतिर्लिंग के दर्शन करने का महत्व बहुत ही बड़ा है, क्योंकि भगवान शिव शिवलिंग रूप में देश भर के कोने कोने में पूजे जाते हैं। लेकिन ज्योतिर्लिंग केवल विशेष बारह स्थानों पर ही स्थित है। ज्योतिर्लिंग और शिवलिंग में एक बड़ा अंतर है और वह यह है कि ज्योतिर्लिंग स्वयंभू होते हैं, लेकिन शिवलिंग मानव द्वारा भी स्थापित किए जाते हैं और स्वयंभू भी हो सकते हैं। अर्थात ज्योतिर्लिंग केवल बारह ऐसे विशेष स्थान है जहां भगवान शिव स्वयं प्रकट हुए थे। हिंदू धर्म की मान्यताओं के अनुसार किसी व्यक्ति की आध्यात्मिक यात्रा तब तक पूरी नहीं होती जब तक बारह ज्योतिर्लिंगों के दर्शन नहीं कर लेते। इन बारह ज्योतिर्लिंगों के दर्शन करने से न केवल मनोकामना पूरी होती है बल्कि जन्मों जन्म के पाप भी कट जाते हैं।
इसके साथ ही यह भी माना जाता है कि भगवान शिव के ज्योतिर्लिंग के दर्शन करने से आने वाली आपदा, चाहे वह मृत्यु ही क्यों ना हो, टल जाती है। इसीलिए भगवान शिव को मृत्युंजय कहा जाता है। यह बारह ज्योतिर्लिंग मुक्ति को प्रदान करने वाले हैं। संसार में शिवलिंगों की महिमा प्रधान है। ओम नमः शिवाय। आशा करते हैं आपको हमारी यह प्रस्तुति पसंद आई होगी। हमारी यह प्रस्तुति कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। आपको हमारी यह प्रस्तुति पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।